Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी Class 12 political science का चैप्टर 3 contemporary south asia. तो अगर कोई बच्चा कंफ्यूज हो रहा है ये चैप्टर 3 कैसे है, तो गाइस आपका syllabus अपडेट हो चुका है, एनसीईआरटी न्यू रिप्रिंट होके आ चुकी है। अब ये चैप्टर 3 बन गया है एंड इसका नाम है contemporary south asia. अगर पुरानी एनसीईआरटी भी है तो भी टेंशन मत लो, चैप्टर के अंदर का जो कंटेंट है वो बिल्कुल सेम है। और जब आप मेरी वीडियो से चैप्टर को पढ़ रहे हो तो एनसीईआरटी की भी कोई जरूरत नहीं पड़ने वाली है। जस्ट इस वीडियो को पूरा ध्यान से सुन लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए नोट से एक बार रिविजन कर लीजिए, ठीक है। तो आज पढ़ना है हमें चैप्टर नंबर 3 एंड ऐसे ही अगर आपको हिस्ट्री पढ़नी है Class 12 की, ज्योग्राफी पढ़नी है, सोशोलॉजी, साइकोलॉजी भी पढ़नी है तो आप जाके मेरे चैनल को चेक कर सकते हो। English and physical education and economics is also there. मैं Class 12 ह्यूमैनिटीज़ के सभी सब्जेक्ट्स पढ़ाती हूँ, तो you can go and check it, ठीक है। तो अभी क्या है पढ़ेंगे हम, चैप्टर नंबर 3 है, नाम है इसका contemporary south asia. तो सबसे पहले चैप्टर के नाम को समझते हैं। कंटेम्प्रेरी मतलब, अ, जो है प्रेजेंटली का जो समय होता है उसको कंटेम्प्रेरी बोला जाता है। और इस चैप्टर में हम बेसिकली south asia के बारे में पढ़ेंगे और ये चैप्टर आपको ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा क्योंकि गाइस फाइनली अब हम अपने वाले रीजन पे आ गए हैं। अभी तक हम बहुत ही अमेरिका, रशिया ऐसे दूर दूर की country, Europe, south east Asia, यहाँ दूर दूर की बातें पढ़ रहे थे, दूर दूर की नॉलेज हमें मिल रही थी बहुत दूर दूर की कंट्रीज़ की। अब फाइनली हम अपने रीजन में आ गए हैं जहाँ हम खुद रहते हैं, that is South Asia. India कहाँ पे लोकेटेड है? इंडिया लोकेटेड है एशियन कॉन्टिनेंट में एंड हम एशिया के साउथ वाले साइड में है, तो हमारी लोकेशन का है south asia. और इस चैप्टर में हम जानेंगे इंडिया और इंडिया के सभी नेबर्स के बारे में। तभी इस चैप्टर का नाम क्या है? Contemporary south asia. अब बेसिकली अब हम क्यों पढ़ रहे हैं south asia की सभी कंट्रीज़ के बारे में, ये आपको बता रखा है कि सिर्फ हम नहीं पढ़े, इनफैक्ट 1991 के बाद post cold war era, post cold war era याद कर लो दिमाग में, पोस्ट कोल्ड वॉर एरा मतलब होता है 1991 के बाद से, जब कोल्ड वॉर खत्म हो गया उसके बाद से। तो 1991 के बाद जो पीरियड शुरू हुआ उसमें हमारा जो ये south asia रीजन था वो काफ़ी ना क्रिटिकल हो गया था। सब लोगों की नज़र हमारे ऊपर रहती थी, नज़र हमारे ऊपर रहती थी मतलब अमेरिका भी हमें देखता रहता था, रशिया भी, चाइना भी, सब हमें देखते रहते थे। हमें देखते रहने का उनके पास एक रीज़न था सबसे बड़ा, वो ये था कि इंडिया और पाकिस्तान अब दोनों पे ही न्यूक्लियर वेपन्स आ गए थे। इंडिया भी फुली फ्लेज्ड हम लोग न्यूक्लियर, अ, वेपन हमने अपने हमारे पास आ गए थे 1998 तक, और पाकिस्तान ने भी ऐसे ही इसी समय के दौरान अपना न्यूक्लियर वेपन्स पाकिस्तान पे भी आ गए थे। अब जब किसी कंट्री पे न्यूक्लियर वेपन्स आ गए हैं तो भाई वो बहुत ही ज़्यादा ना इंपॉर्टेंट बन जाती है वर्ल्ड के लिए, तो इसलिए सबकी हमारे पे नजरें रहती थी। और सेकेंडली एक तो पाकिस्तान और इंडिया दोनों के पास ही न्यूक्लियर वेपन आ गए थे, और सेकेंडली ये जो हमारा रीजन था south asia वाला, यहाँ बहुत कॉन्फ्लिक्ट, कॉन्फ्लिक्ट मतलब मेरी लैंग्वेज में बोलो झगड़े लड़ाइयाँ थी। ऑब्वियसली इंडिया एंड पाकिस्तान का इशू चल रहा था, ठीक है। और जो है सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान का नहीं, हमारा बांग्लादेश से भी कुछ प्रॉब्लम्स थी, बांग्लादेश की भी अपने कुछ पड़ोसियों के साथ प्रॉब्लम थी। तो ये जो रीजन है यहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम्स और झगड़े चल रहे थे। झगड़े होने का रीज़न क्या था? सबसे पहले होता था बॉर्डर डिस्प्यूट, जैसे इंडिया एंड पाकिस्तान का कश्मीर को लेकर है, ठीक है।
एंड और भी अलग अलग बॉर्डर डिस्प्यूट्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वाटर शेयरिंग को लेकर, जैसे कि रिवर बह के आ रही होती है तो रिवर के वाटर शेयर करने पे बांग्लादेश में भी जो है, बांग्लादेश का भी काफ़ी जो है और इंडिया का प्रॉब्लम रहता है रिवर वाटर की शेयरिंग को लेकर। दूसरा ये था, नेक्स्ट जो है काफ़ी कंट्रीज़ में एथनिक कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था। एथनिक कॉन्फ्लिक्ट था श्रीलंका में। श्रीलंका के अपने अंदर ही माहौल सही नहीं था, मतलब कि वहाँ की पॉपुलेशन के लोग आपस में एक दूसरे से लड़ाई करनी शुरू कर देते हैं। तो ये एरिया में बहुत ज़्यादा झगड़े वगड़े हो रहे थे, इसलिए पोस्ट कोल्ड वॉर के बाद सबकी नज़रें हमारी कंट्रीज़ के ऊपर रहती थी। और जो है रिसोर्स शेयरिंग की भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी। अलग अलग रिसोर्सेज हैं यहाँ पे, देख रहे हो आप, हमारा जो एरिया है सारे सीजन आते हैं, बहुत रिसोर्स है, तो रिसोर्स शेयरिंग को लेकर भी प्रॉब्लम्स थी। अब हमारा ये एरिया ऐसा है जो अगर हम कॉपरेट करेंगे ना, जैसे कि हम सारे के सारे जो south asia वाले हैं, अगर हम मिल के चलेंगे, जैसे एशियन वाली कंट्रीज़ हैं, वो उन्होंने अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन करके मिल के चल रहे हैं वो, अगर हम लोग भी मिल के चलेंगे तो हमारा ये रीजन बहुत डेवलप हो सकता है। बट अभी हम क्या करें, हमारे आपस में जो है काफ़ी सारे कॉन्फ्लिक्ट्स हैं जो अभी तक सुलझे नहीं हैं। तो आज आप इस चैप्टर में जानोगे क्या क्या कॉन्फ्लिक्ट्स भी हैं और कैसी हैं ये हमारी पड़ोसी देश, ठीक है। इंडिया के बारे में तो सब कुछ हम बुक टू में पढ़ते ही हैं ना, इसमें हम अपने बाकी पड़ोसी देशों के बारे में जानने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले चैप्टर में आपको बताया जाता है what is south asia, और एग्जाम में ये शॉर्ट क्वेश्चन में आएगा आपको कि what is south asia. तो south asia बेसिकली इंडिया और उसके बहुत सारे नेबर्स को मिला के बनता है, ठीक है। south asia में कौन कौन सी कंट्रीज आती है? बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, श्रीलंका, पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, इन सब कंट्रीज़ को मिला के हम साउथ एशियन रीजन रेफर करते हैं। और ये कंट्रीज़ को आपको याद रखना है, बिल्कुल ऐसे बिल्कुल दिमाग में कॉपी पेस्ट होनी चाहिए कौन कौन सी south asia की कंट्रीज़ है। तो जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो south asia की कौन कौन सी कंट्रीज़ है। लर्न करने की एक शॉर्ट ट्रिक बताती हूँ। लर्न करने की शॉर्ट ट्रिक है यहाँ पे, ये मैंने तब से लर्न करी थी when I was in class twelfth, that is B B M pins. ऐसे आप लर्न कर सकते हो कि ये है south asia की कंट्री। बी से भूटान, बांग्लादेश, एनीथिंग, ठीक है, और फिर दूसरे बी से भूटान कर लो, ठीक है, फिर आ गया मालदीव्स, फिर पी से आ गया पाकिस्तान, आई से आ गया इंडिया, एन से आ गया नेपाल और एस से आ गया श्रीलंका, ठीक है। तो बी बी एम पिंस ऐसे जो है हमने लर्न कर ली, ये south asia की सभी कंट्रीज़ है। बेसिकली इसमें हम आते हैं, हम इंडिया और हमारे बहुत सारे पड़ोसी, जैसे ये इंडिया आ गया, ये पाकिस्तान आ गया, ये मालदीव्स आ गया, ये श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, ठीक है। अब जब हम इस रीजन की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे को एग्जाम में क्वेश्चन आएगा इस रीजन की ज्योग्राफी बताओ, तो हमारे आसपास में ज्योग्राफी कैसी है, कैसी टेरेन्स है एंड ऑल that. तो सबसे पहले हमारे नॉर्थ में है हिमालय, south asia के जो ये रीजन है उसके नॉर्थ साइड में है हिमालय, तो आप शॉर्ट नोट्स बनाते रहो। नॉर्थ में है हिमालय, ठीक है, और साउथ में क्या है, इंडियन ओशन है, ठीक है। तो ऐसे लिख लो, साउथ में है Indian Ocean, Bay of Bengal and जो है अरेबियन सी वो हमारे ईस्ट वेस्ट में है, जिस आपको ये याद रखना है। ऊपर हिमालय, नीचे जो हो गया इंडियन, इंडियन ओशन और बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी हमारे को सराउंड कर रही है इस south asia रीजन को। अभी जो ये बाउंड्रीज है ना वो ईस्ट और वेस्ट में अच्छे से मार्क नहीं हो रखी है जितनी नॉर्थ और साउथ में। अगर हम नॉर्थ और साउथ की बाउंड्रीज की बात करें तो साउथ एशियन रीजन में नॉर्थ साउथ की बाउंड्री सही से मार्क है, जैसे कि श्रीलंका और इंडिया, के बीच में जो बाउंड्री है वो हमें आराम से दिखाई देती है कि ठीक है ये श्रीलंका ये इंडिया है। बट जो ईस्ट और वेस्ट की तरफ की बाउंड्रीज मार्क्ड है, बॉर्डर डिस्प्यूट्स जो हैं वो सबसे ज़्यादा ईस्ट वेस्ट की तरफ है, क्योंकि यहाँ पे बाउंड्रीज अच्छे से मार्क्ड नहीं है, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, सी यू ई टी में आ सकता है कि भाई बताओ कि कहाँ पे जो है इस वाले एरिया में कौन से डायरेक्शंस में ज़्यादा अच्छे से बाउंड्रीज मार्क नहीं है, तो ईस्ट वेस्ट में बाउंड्रीज मार्क नहीं है। अगर आप मेरे चैनल से पढ़ रहे हो तो मैं आपको सारे M C Q one marker prepare कराती रहूँगी, जो वो बोर्ड एग्जाम में भी काम आएंगे और बाद में आपके जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम है सी यू ई टी उसमें भी आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। अब जब हम इस एरिया का इन टोटल में बात करते हैं ना, इन टोटल व्यू देख रहे होते हैं, तो कई बार हम म्यांमार को भी south asia में कंसिडर कर लेते हैं और अफगानिस्तान को भी कर लेते हैं, जैसे यहाँ इस फोटो में बना हुआ है, कभी कभी कर लेते हैं। और बट जो चाइना है, चाइना को हम कभी भी south asia में कंसिडर नहीं करते। एग्जाम में कैसा अलग से क्वेश्चन बन के आ सकता है कि क्या हम चाइना को कंसिडर करते हैं south asia में? नहीं, कभी भी नहीं करते हैं। हम south asia को कभी कभार म्यांमार अफगानिस्तान को कर लेते हैं, south asia को नहीं करते। तो सबसे पहले हमने south asia का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखा, इसमें ये सब कंट्रीज आती है, नाम बताओ कमेंट सेक्शन में। ऊपर हिमालय, नीचे Indian Ocean and Arabian Sea and the Bay of Bengal, जो हमें जो है पूरा का पूरा, अ, ईस्ट वेस्ट से हमारे को कवर करती है, एंड ये हमारा रीजन है। एंड अब आगे पढ़ेंगे अब हम अपना नेक्स्ट टॉपिक। अब नेक्स्ट टॉपिक में हमें political system of South Asian countries बता रखा है। साउथ एशियन कंट्रीज मतलब हम सब, ये सारे अभी जो हमने मैंने आपको बताया पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, ये सब कंट्रीज़ का पॉलिटिकल सिस्टम। अब पॉलिटिकल सिस्टम political science में कभी भी आए तो ये समझना है कि वहाँ की गवर्नमेंट कैसी है, ठीक है। तो सबसे पहले श्रीलंका और इंडिया की बात करें तो हमें जब से आज़ादी मिली है, श्रीलंका को आज़ादी कब मिली थी, ये आपके लिए एक जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है श्रीलंका को आज़ादी कब मिली थी, ठीक है। और इंडिया को आज़ादी कब मिली है वो तो आपको पता ही होगा, ठीक है। तो जब से श्रीलंका एंड इंडिया जो है आज़ाद हुए हैं तब से लेके आज तक हमारे यहाँ पे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है और बहुत अच्छे से चल रही है। हाँ, कभी-कभी कुछ प्रॉब्लम्स आई, जैसे हमारे इंडिया में भी कभी-कभी, अ, इमरजेंसी जब लगी थी हमारे यहाँ, बट फिर भी हम लोगों ने डेमोक्रेसी को मेंटेन करा है। ऐसा कभी नहीं हुआ कि हमारी डेमोक्रेसी जो है वो कोई आँच आई हो उस पर, नहीं। और इनफैक्ट इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया तो वर्ल्ड की सबसे बिगेस्ट डेमोक्रेसी है, सबसे लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है। श्रीलंका की अगर बात करें तो श्रीलंका में भी सिविल वॉर तक हुआ था, बट उनके यहाँ भी डेमोक्रेसी कायम है, डेमोक्रेसी कभी भी नुकसान नहीं पहुँचा डेमोक्रेसी को। तो हमेशा से श्रीलंका और इंडिया में डेमोक्रेसी चल रही है आज तक। पाकिस्तान और बांग्लादेश, फिर इन दोनों कंट्री का बात करें तो यहाँ का पॉलिटिकल सिस्टम बहुत डगमगाता रहता है, ठीक है। जैसे कि अब तो स्टेबल है बट पहले बहुत ज़्यादा डगमगाया। कभी डेमोक्रेसी आ रही है, पीपल लोगों के चुनी हुई जनता की गवर्नमेंट आ रही है, कभी मिलिट्री के रूलर आ रहे हैं, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है। तो ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे जो ये वाला जो रीजन है यहाँ पे बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स चलते रहते थे। बांग्लादेश की अगर आप बात करो, यहाँ भी आपको शॉर्ट में बताया जा रहा है, अभी पाकिस्तान का पूरा डिटेल में पढ़ने वाले हो आप, ठीक है। तो बांग्लादेश का अगर बात करूँ तो पोस्ट कोल्ड वॉर एरा से, यानी कि 1991 के बाद से बांग्लादेश में भी अच्छे से डेमोक्रेसी चल रही है। बट अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान को जो टोटल अगर हम देखेंगे तो डेमोक्रेसी जो स्टेबल हुई है वहाँ, वो 2008 के बाद से हुई है, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारे को अभी बताया गया है नेक्स्ट कंट्री के बारे में, वो है नेपाल। नेपाल कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की था काफ़ी समय तक, उसके बाद 2008 में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की ख़त्म हो जाती है एंड टोटल डेमोक्रेसी यहाँ पे स्टैब्लिश हो जाती है। और इतनी आसानी से नहीं होती है कि मैंने कह दिया आपको ऐसे हो गए, बहुत स्ट्रगल होता है और वो स्ट्रगल आप अभी डिटेल में भी पढ़ने वाले हो, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखते हैं हम भूटान। भूटान कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की था 2008 तक और अंडर द किंग ये लोग अपना मल्टी पार्टी सिस्टम फिर इमर्ज कर लेते हैं। मालदीव्स की अगर बात करें तो मालदीव्स जो है वो एक आइलैंड नेशन है। मालदीव्स आजकल देखा है ना आपने, बहुत लोग ट्रिप पे जाते हैं मालदीव्स, सही है। तो भाई मालदीव्स एक आइलैंड नेशन था और ये सल्टन, तो मालदीव्स आइलैंड नेशन है और ये सल्टनेट था 1968 तक। सल्टनेट मतलब यहाँ पे किंग सुल्तान रूल करते थे, ठीक है। अब किंग के लीडरशिप के अंडर में ही ये 1968 में रिपब्लिक बन जाता है under the presidential form of government, यानी कि फिर किंग रूल खत्म हो जाता है, मोनार्की खत्म हो जाती है और यहाँ ये भी एक कंट्री बन जाती है और यहाँ पे प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आ जाती है। प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हमने 11 में पढ़ी थी, जहाँ प्रेसिडेंट जो है उनके पास एग्जीक्यूटिव पावर ज़्यादा होती है, जैसा अमेरिका में है, हमारी कंट्री में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, ठीक है। अब फिर जून 2005 के अंदर ये जो पार्लियामेंट ऑफ मालदीव्स है उन्होंने क्या करा, अपने यहाँ पे वोटिंग करके मल्टी पार्टी सिस्टम को ऑन कर लिया। और अभी के समय की अगर हम बात देखें तो मालदीव्स डेमोक्रेटिक पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो हमेशा मालदीव्स के इलेक्शंस में और मालदीव्स की कंट्री के अंदर बहुत ज़्यादा डोमिनेटेड रहती है। तो ये वन मार्कर में एमसीक्यू में आ सकता है कि मालदीव्स की एक बहुत ही पॉपुलर पार्टी के बारे में बताओ। तो देखो 1968 के बाद ये कंट्री बन गई, रिपब्लिक बन गए, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट लग गई। 2005 में इन्होंने अपने यहाँ क्या लगा लिया, मल्टी पार्टी सिस्टम, तो ये भी पूरे डेमोक्रेसी हो गए हैं। तो यहाँ आप जितनी भी कंट्रीज आप देख रहे हो कहीं ना कहीं इंडिया और श्रीलंका का तो सेटल्ड डेमोक्रेसी हमें तो हमारे लीडर्स ने प्रोवाइड कर दिया, पाकिस्तान में भी बहुत कोशिश हुई, बांग्लादेश में भी, नेपाल में, भूटान में, मालदीव में, सब लोगों के मन में आम जनता जो थी यहाँ इन कंट्रीज़ की वो क्या चाहती थी कि कैसे भी करके इन कंट्रीज़ के अंदर डेमोक्रेसी स्टैब्लिश हो जाए। और यही चीज़ जो है ये साउथ एशियन रीजन से प्रूव हुई थी दैट पहले ज़माने में ना ऐसा कहा जाता था, ये सब बड़ी बड़ी कंट्रीज़ ऐसे कहती थी कि ऐसे एरियाज़ के अंदर जो पुअर कंट्रीज़ है, क्योंकि हम पुअर कंट्रीज़ कहते थे क्योंकि हम इकोनॉमिकली अभी ग्रो कर रहे थे, तो ये कहते थे कि जो पुअर कंट्रीज़ हैं वहाँ पे जो है डेमोक्रेसी इतना अच्छा नहीं चलेगा, वहाँ के लोगों को डेमोक्रेसी इतनी सूट नहीं करेगी या वहाँ के लोग डेमोक्रेसी इतना चाहेंगे नहीं। बट उन लोगों की इस बात को हमारे इस रीजन ने बिल्कुल गलत प्रूफ करा था। इनफैक्ट हमारे रीजन में सबसे ज़्यादा डेमोक्रेसी की डिमांड थी हमारे रीजन में, south asia में। हर एक कंट्री ऐसा चाहती थी, कंट्री की जनता ये चाहती थी कि उनके यहाँ सक्सेसफुल डेमोक्रेसी अडॉप्ट हो। Important earlier believe democracy flourished only in rich and prosperous country. ये मैंने ऐसे क्यों लिखा है, ये मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि पहले ऐसा सोचा जाता था कि भाई अमेरिका और ब्रिटेन, ये फ्रांस, ये ये बड़ी बड़ी कंट्री जिन पे अभी बहुत ज़्यादा पैसा था, वहीं पे जो है डेमोक्रेसी सक्सेसफुल हो सकती है, ये लोग ऐसा कहा करते थे। बट जब इंडिया में डेमोक्रेसी सक्सेसफुल हुई, श्रीलंका में हुई और बाकी कंट्रीज़ ने लड़ाई करी डेमोक्रेसी हासिल करने के लिए, तो ये प्रूफ हुआ कि डेमोक्रेसी का पुअर और रिच कंट्री से कोई मतलब नहीं है, जो जनता है वो करते हैं इंस्पायर्ड डेमोक्रेसी, ठीक है। तो ये वाला टॉपिक हमारा कंप्लीट। अब जो है गाइस, अब हमारा चैप्टर ना रियलिटी में स्टार्ट होगा और यहाँ से भर भर के एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। चैप्टर एग्जाम के पॉइंट से बहुत इंपॉर्टेंट है।
सबसे पहले हम पाकिस्तान का पूरा सिस्टम पढ़ेंगे। जैसे मैंने कहा ना, पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम बहुत डगमगाता रहता था। कभी मिलिट्री के रूलर आ जाते थे, पूरी कंट्री की जिस कमाने अपने हाथ में ले लेते थे, पूरी कंट्री को अपने हिसाब से रूल करते थे। कभी गवर्नमेंट आ जाती थी, ऐसे चलता रहता था। तो अभी आप डिटेल में पाकिस्तान का पढ़ोगे, फिर बांग्लादेश का भी, फिर नेपाल का भी, फिर श्रीलंका का भी, भूटान और मालदीव का इतना डिटेल में हम नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। फिर आपसी हमारे जो मैंने कहा झगड़े चलते रहते हैं ना, तो फिर आपसी झगड़ों के बारे में हम जानेंगे उसके बाद, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं अब हम अपना topic the military and democracy in Pakistan. हम जानेंगे पाकिस्तान के बारे में। तो पाकिस्तान का जो पॉलिटिकल सिस्टम रहा है वो बार बार जो है चेंज होता रहा है, कभी मिलिट्री कभी डेमोक्रेसी, कभी मिलिट्री कभी डेमोक्रेसी। तो कंफ्यूजिंग हो जाता है लर्न करने में, बट एक फ्लो चार्ट बनाओगे तो सब कुछ आराम से समझ में भी आ जाएगा और भूलोगे भी नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे ही पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन बन जाती है, और कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद क्या होता है, जो वहाँ के मिलिट्री रूलर थे यानी कि जो मिलिट्री के जनरल थे, वो आके पूरी की पूरी पावर एडमिनिस्ट्रेशन की अपने हाथ में लेते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन मतलब कंट्री कौन रन करेगा, वो सारी पावर को अपने हाथ में ले लेते हैं और खुद को इलेक्ट भी करवा लेते हैं। अब खुद को इलेक्ट करवाने का मतलब ये नहीं है कि कोई डेमोक्रेटिक इलेक्शन हुए थे और तब वो इलेक्ट हुए, नहीं, अपनी मनमानी उन्होंने करी, उन्होंने आके पूरे देश की कमान अपने हाथ में ले ली। कौन थे ये सब, ये जनरल का नाम क्या है, जनरल अयूब खान। तो जैसे इनकी कॉन्स्टिट्यूशन बनी तो जनरल अयूब खान, ऐसे आप लिख लो ए के आते हैं, यहाँ ईयर नहीं गिवन है तो हम ईयर नहीं पढ़ रहे हैं अभी, तो ए के आते हैं और खुद को इलेक्ट करवा लेते हैं और पाकिस्तान के रूलर बन जाते हैं। बट तभी क्या होता है, जो पाकिस्तान के लोग हैं वो बहुत नाखुश होते हैं क्योंकि इन्हें चाहिए थी डेमोक्रेसी, तो वो बहुत प्रोटेस्ट करते हैं कि हमें पसंद नहीं, आपका रूल पसंद नहीं है। और तब क्या होता है, लीडरशिप चेंज होती है, लीडरशिप चेंज होती है, बट इसका मतलब ये नहीं है डेमोक्रेसी आ जाती है। इनफैक्ट अयूब खान की जगह कोई दूसरे मिलिट्री रूलर आके पूरी कमान संभाल लेते हैं देश की, पूरे देश के ऊपर राज करना शुरू कर देते हैं, अपना रूल, मिलिट्री रूल इस्टेब्लिश करते हैं। वो कौन थे, जनरल याह्या खान। तो ए के के बाद आते हैं वाई के, जनरल याह्या खान, ठीक है। अब याह्या खान की लीडरशिप के अंदर क्या होता है, बांग्लादेश क्राइसिस, यानी कि जब बांग्लादेश टूटकर एक अलग कंट्री बन जाता है, इंडिया पाकिस्तान का वॉर भी होता है, पाकिस्तान उस वॉर में हार भी जाता है, ठीक है। चैप्टर वन में पढ़ा था, अभी आगे भी अभी पढ़ोगे आप, ठीक है। तो भाई ईस्ट पाकिस्तान ब्रोक हो जाता है और एक नई कंट्री बन जाती है बांग्लादेश। अब इतनी बड़ा हार सही थी पाकिस्तान ने याह्या खान की लीडरशिप में, तो लोग इनकी लीडरशिप से बहुत ही ज़्यादा नाराज़ होते हैं। एंड फाइनली पाकिस्तान के अंदर डेमोक्रेसी स्टैब्लिश होती है 1971 में, ठीक है। तो ये याद कर लो, वाई के के बाद जो है 1971 में डेमोक्रेसी स्टैब्लिश होती है, इलेक्टेड गवर्नमेंट, इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन के बाद गवर्नमेंट इस्टेब्लिश होती है, और कौन बनते हैं तब लीडर गवर्नमेंट के, जुल्फ़िकार अली भुट्टो। ये आप मान लो कि ये इलेक्टेड लीडर थे, ठीक है। अब जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो अच्छे से जो है गवर्नमेंट को रन कर रहे होते हैं, तभी क्या होता है, ये अच्छे दिन बहुत समय तक नहीं चलते हैं। 1971 में जो है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आई थी और 1977 में फिर से मिलिट्री रूल इस्टेब्लिश करने आ जाते हैं एक और जनरल जिनका नाम था जनरल जिया उल हक, ठीक है। तो आपको क्या लिखना है, 1977 में जनरल जिया उल हक दोबारा से आ जाते हैं। तो इसको ऐसा फ्लो चार्ट टाइप बना लो, ए के से आए वाई के, वाई के के बाद डेमोक्रेसी आती है जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की लीडरशिप में चलती है 1971 में, फिर 77 में फिर से डेमोक्रेसी जाती है और जनरल जिया उल हक आ जाते हैं। बट लोगों ने एक बार डेमोक्रेसी देख ली थी, लोग डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में एक बार रह चुके थे, तो लोग फिर से प्रोटेस्ट करते हैं, ठीक है। तो 77 में फिर से मिलिट्री रूल लगता है, बट लोग नाखुश होते हुए 1982 में जनरल जिया उल हक जो है वो क्या फेस करते हैं, pro democracy movement. Pro democracy मतलब लोग कह रहे हैं हमें डेमोक्रेसी चाहिए, हमें नहीं चाहिए मिलिट्री के रूलर। तो 1982 में फिर से प्रोटेस्ट शुरू होता है और ये प्रोटेस्ट चलता रहता है, चलता रहता है। 1988 तक जाकर जो है सोचो आप कि दोबारा से जो है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट यहाँ पे इस्टेब्लिश होती है। अब जब डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इस्टेब्लिश होती है तो उसमें लीडर बनती हैं बेनज़ीर भुट्टो। और जब बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की लीडर थी तो वहाँ पे जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स थी उसमें बेसिकली दो पार्टीज़ हुआ करती थी। एक जो बेनज़ीर भुट्टो की पार्टी थी जिसका नाम था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दूसरी थी मुस्लिम लीग। एग्जाम में वन मार्कर आएगा कि बताओ पा-, जब पाकिस्तान की लीडर बेनज़ीर भुट्टो थी तब जो पॉलिटिक्स है वो किन दो के बीच में शिफ्ट होती थी और कौन गवर्न कर रहा था पाकिस्तानी पॉलिटिक्स को, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी थी, तो वो ये दोनों थी, मुस्लिम लीग जिसके बारे में आप जानते हो, हमने चैलेंजेस ऑफ नेशन बिल्डिंग में भी सुना था इसके बारे में, दूसरा हो गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ठीक है। तो भाई 1988 में फिर से इस्टेब्लिश हो गई ना इनके यहाँ पे डेमोक्रेसी। अब फिर इनको जो है वापस से 1999 आते एक और जो है इनके बारे में आपने सुन रखा होगा, एक और मिलिट्री रूलर आ जाते हैं जिनका नाम था जनरल परवेज़ मुशर्रफ, और ये आके फिर से जो है इलेक्टेड लीडर को हटा देते हैं। उस समय पे इलेक्टेड लीडर नवाज शरीफ थे, प्राइम मिनिस्टर थे वो यहाँ के, इनको हटा के ये जनरल परवेज़ मुशर्रफ फिर से क्या कर देते हैं, मिलिट्री रूल इस्टेब्लिश कर देते हैं और 2001 में इलेक्शन टाइप करा के खुद को प्रेसिडेंट बना देते हैं। तो बेसिकली ये दिखाते थे कि हाँ डेमोक्रेटिक हम मैं कर रहा हूँ, मैं प्रेसिडेंट बन गया हूँ इलेक्ट होके, बट एक्चुअली में कोई डेमोक्रेसी नहीं होती थी, मिलिट्री रूल ही फिर से वापस आ गया था, ठीक है। अब पाकिस्तान जो है 1999 के बाद फिर से मिलिट्री रूल आ गया और जो पाकिस्तान की आर्मी थी वो पूरे के पूरे जो है इलेक्शन मैनेज करवाएगी just to give a look of democracy, ठीक है। ये आप देखो, Pakistan continued to be ruled by the army though the army rulers have held some election to give their ruler democratic image. यानी कि वैसे तो प्रेसिडेंट बन गए परवेज़ मुशर्रफ जो मिलिट्री रूलर थे, कहीं ना कहीं ये लोग दिखावा करते थे इमेज दिखाने का कि बाहर से डेमोक्रेसी है, बट जनता बिल्कुल भी खुश नहीं थी, जनता को चाहिए थी पूरी डेमोक्रेसी। तो फिर से यहाँ पे डेमोक्रेटिक मूवमेंट्स होते होंगे एंड फाइनली 2008 में जाकर जो है डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लीडर्स जो है पाकिस्तान में फिर से रूल करना स्टार्ट करते हैं। तो आगे का और डिटेल में नहीं बता रखा है। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के बाद 2008 में जाके पाकिस्तान में फिर से डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश होती है और तब से अब तक पाकिस्तान में डेमोक्रेटिक रूल चल रहा है, ठीक है। तो विद दिस आपको ये सब याद करना है। याद करने के लिए आई हैव टोल्ड यू कि आप फ्लो चार्ट बनाइए, जो मैं आपको एक बार बता देती हूँ, ठीक है। तो आप फ्लो चार्ट ऐसे बना सकते हो कि पहले ए के आए थे, ए के के बाद वाई के आए, ठीक है, और वाई के की लीडरशिप में 1971 में बी बांग्लादेश क्राइसिस हुआ था, ठीक है। उसके बाद 1971 से 77 तक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट रही थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की। फिर से फिर जो है एक मिलिट्री रूल आता है कब? 1977 में। तब कौन से जनरल आते हैं? ज़िया उल हक, ठीक है। फिर 1988 में देन अगेन जो है डेमोक्रेसी स्टैब्लिश होती है किसकी? बेनज़ीर भुट्टो की। और 1999 में फिर से आ जाता है एक क्या जो है मिलिट्री रूल परवेज़ मुशर्रफ का। 1999 के बाद आपको 2008 की डेट लिखनी है कि 2008 में डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश होती है फिर से और देन इट्स रनिंग फाइन। तो ये जो है एक फ्लो चार्ट अभी जो है आप मेरे नोट्स में से जाके चेक कर सकते हो, फिर आपको रट्टाफिकेशन नहीं करना पड़ेगा and you will remember it very easily. तो इस तरीके से पाकिस्तान में बार बार मिलिट्री डेमोक्रेसी। तो अब हम ये जानते हैं कि क्यों भैया पाकिस्तान में बार बार डेमोक्रेसी फेल हो रही थी, क्यों बार बार मिलिट्री के लीडर्स अपनी पावर इस्टेब्लिश कर पा रहे थे, उसके रीज़न बताओ, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, ये शॉर्ट में आएगा, ठीक है। तो तीन रीज़न है बार बार मिलिट्री के रूल आने के, इवन दो डेमोक्रेसी स्टैब्लिश हुई फिर भी मिलिट्री रूलर आ पाए। क्यों आ पाए? उसका पहला रीज़न ये है कि पाकिस्तान में बहुत सोशल डोमिनेंस, सोशल डोमिनेंस मतलब कि बहुत दबदबा है और बहुत अमीर है और बहुत ही ज़्यादा मतलब आप मानो उनकी जो है दादागिरी टाइप है, किसकी? सबसे ज़्यादा मिलिट्री रूलर्स की, साथ ही के साथ में जो है क्लर्जी की और लैंड ओनिंग एरिस्टोक्रेसी की, जिन पे बहुत सारा पैसा है। तो वो चाहते हैं कि मिलिट्री रूल इस्टेब्लिश हो, तो इसलिए बार बार मिलिट्री रूल आ जाता है because they have money, they have power, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड रीज़न ये था कि पाकिस्तान का जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था इंडिया के साथ में कश्मीर इशू को लेके, ठीक है, तो उसकी वजह से इनकी मिलिट्री का जो है काफ़ी ज़्यादा रोल रहता था पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर, इसलिए बार बार मिलिट्री आके जो है पाकिस्तान को जो है रूल करना शुरू कर देती थी। एंड ये इनका सबसे बड़ा रीज़न है कि बार बार मिलिट्री रूल इस्टेब्लिश हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट जो है ये मिलिट्री जो रूलर्स थे इनके, वो ये भी कहते थे कि भाई पॉलिटिकल पार्टीज जो है पाकिस्तान के लिए सही नहीं है, जो ये डेमोक्रेसी है ये उनको बहुत ही ज़्यादा हार्म कर सकती है इनकी कंट्री की पॉलिटिक्स को, तो इसलिए जो आर्मी रूल रहेगा वही सबसे ज़्यादा इनके लिए सेफ रहने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट जो थर्ड रीज़न है कि क्यों बार बार पाकिस्तान में डेमोक्रेसी स्टैब्लिश नहीं हो पा रही थी, lack of genuine international support. International support मतलब ये यूएसए, अमेरिका वगैरह ये बड़ी बड़ी कंट्रीज़, जब कभी कोई कंट्री के अंदर ऐसे तरीका हो रहा होता है ना कि बार बार लोग डेमोक्रेसी चाह रहे हैं, ये हटा रहे हैं, तो बाहर इंटरनेशनल प्रेशर बनता है कि आप अपनी कंट्रीज़ में ऐसा मत कीजिए। यूएन इज़ देयर जो जाके इंटरफेयर करती है फिर कि भाई ऐसा नहीं होना चाहिए। बट यहाँ पे पाकिस्तान में मिलिट्री रूलर बार बार आ रहे थे, बट कोई भी इंटरनेशनल कंट्री जो है या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इंटरफेयर नहीं कर रही थी, और वो इंटरफेयर इसलिए नहीं कर रही थी क्योंकि उन्हें डर लगता था of what is known as the global Islamic terrorism, ठीक है। उन्हें डर लगता था टेररिज्म की वजह से, वो नहीं चाहते थे कि भाई जो यहाँ पे भी है टेररिज्म फैल जाए। और सेकेंडली अब पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर वेपन भी आ चुका था और न्यूक्लियर वेपन वाली कंट्री पाकिस्तान बन चुकी थी, तो ये नहीं चाहते थे कि यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम जनरेट हो, तो इनको भी लगता था कि मिलिट्री रूल यहाँ पे जो है सेफ रहेगा, सो दैट कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन नहीं बनेगी एंड ऑल दैट. इसलिए ये लोग भी चाहते थे, वेस्टर्न वर्ल्ड भी ये चाहता था कि भैया जो है मिलिट्री यहाँ पे रहेगी तो वो प्रोटेक्ट करेगी सबको, ठीक है। ये इनकी वजह से जो है यहाँ पे।
पाकिस्तान में बार बार मिलिट्री आ रही थी, डेमोक्रेसी फेल हो रही थी। वाइल डेमोक्रेसी सक्सेसफुल नहीं हुई थी पाकिस्तान में, बट पाकिस्तान के लोग जो हैं उनमें बहुत सेंटिमेंट्स थे डेमोक्रेसी के। मिलिट्री रूलर आते थे बट वो हारते नहीं थे, वो बार बार प्रोटेस्ट करते थे कि हमें डेमोक्रेसी चाहिए। और शुरुआत से ही जो पाकिस्तान की प्रेस है वो रिलेटिवली फ्री प्रेस रही है, जो उनकी मीडिया है उनके ऊपर मतलब कि वो बहुत रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, दे हैव ओपनड अप, मतलब कि उन्होंने काफ़ी अच्छा खासा सामने आके जो भी बात उनको दिखाई दी थी अपने देश में उन्होंने सामने आके बोली है। Human rights movement is also there in Pakistan, ठीक है।
बहुत protest
तो ये रीजंस थे फेलियर के, तीन हो गया, एक सोशल डोमिनेंस, ठीक है, दूसरा हो गया इनका मिलिट्री जो इंडिया के साथ डिस्प्यूट चल रहा था, मिलिट्री कहती थी कि हमारा ही पावर में रहना ज़्यादा सही है। तीसरा, कोई इंटरनेशनल गवर्नमेंट या इंटरनेशनल कोई भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन भी इनको सपोर्ट नहीं करती थी, इसलिए डेमोक्रेसी बार बार इस्टेब्लिश नहीं होती थी। तो यहाँ पे पाकिस्तान का टॉपिक कंप्लीट। अब हम पढ़ेंगे अपनी नेक्स्ट नेबर के बारे में जो है Bangladesh. So let's study about democracy in Bangladesh. तो अगर हम बांग्लादेश की बात करें तो 1947 से 1971 तक बांग्लादेश था ईस्ट पाकिस्तान। अगर आपको याद हो तो ब्रिटिशर्स ने ऐसा बंटवारा करवा दिया था, एक था वेस्ट पाकिस्तान जो आज के समय का पाकिस्तान है, और यहाँ पे हमारा बंगाल और असम में से कुछ एरियाज़ को मर्ज करके यहाँ पे जो है एक बना दिया गया था ईस्ट पाकिस्तान, और बीच में और दूसरा बन गया था गाइस ईस्ट पाकिस्तान।
पाकिस्तान
ईस्ट पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन थी उसमें बंगाली स्पीकिंग लोग बहुत सारे थे और जो बंगाली कल्चर को अपनाते थे, बंगाली कल्चर प्रैक्टिस करते थे, और यहाँ वेस्ट पाकिस्तान में उर्दू बोलने वाले लोग रहते थे। अब भाई यहाँ वेस्ट पाकिस्तान ने क्या करना शुरू कर दिया, जो यहाँ पे मिलिट्री रूलर थे, यहाँ की गवर्नेंस थे, इन्होंने ईस्ट पाकिस्तान पे ना डोमिनेशन करना शुरू कर दिया कि तुम भी हमारे जैसे बनो, तुम भी हमारे जैसे बनो, तुम भी उर्दू भाषा बोलो, तुम भी हमारा कल्चर अपनाओ, अपना कल्चर फॉलो मत करो। वही तो क्या होता है भैया, अब ईस्ट पाकिस्तान के लोग चुप तो नहीं रहेंगे, उन्हें बहुत बुरा लगता है कि भाई हम लोग जो हैं हम बंगाली बोलते हैं, हमें अपने कल्चर को फॉलो करना है। थे ये भी मुस्लिम, वो भी मुस्लिम, बट इन्हें अपने कल्चर को फॉलो करना था, अपनी लैंग्वेज को फॉलो करना था, बंगाली बोलनी थी, वहाँ से इन्हें प्रेशर आता था आप भी उर्दू बोलनी शुरू करो, तो इन्हें आता है गुस्सा। और और भी अनफेयर ट्रीटमेंट वेस्ट पाकिस्तान से या ईस्ट पाकिस्तान के ऊपर होता था, डोमिनेट करते थे इनको, तो यहाँ पे ना प्रोटेस्ट होने शुरू हो जाते हैं जो ईस्ट पाकिस्तान के लोग रह रहे होते हैं। अब इस प्रोटेस्ट में इनके एक लीडर निकल के आते हैं जिनका नाम था शेख मुजीब उर रहमान। ये प्रोटेस्ट पॉपुलर स्ट्रगल चलाते हैं ईस्ट पाकिस्तान के अंदर, जहाँ पर ईस्ट पाकिस्तान के लोग डिमांड कर रहे थे कि भाई हमें भी पावर दो, हम भी पाकिस्तान है, तुम भी पाकिस्तान हो, ये थोड़ी हम तुम्हारी बात मानते रहेंगे, है तो हम एक देश ही, तुम हमें कह रहे हो उर्दू बोलो, हम ऐसा क्यों करें, ठीक है। तो इसलिए ये लोग अपना जो है प्रोटेस्ट करते हैं एंड फाइनली ये डिमांड भी करते हैं कि भाई हम ठीक है, अब तो अब हमारी इतनी नहीं बन रही है तो हमें अपनी ऑटोनॉमी चाहिए, हम अपना अलग रीजन बनाने, हमें इंडिपेंडेंस चाहिए पाकिस्तान से।
मुजीबुर
रहमान इनके लीडर बन जाते हैं और ये इंडिपेंडेंस भी मांगते हैं और ये अपने राइट्स भी मांगते हैं, कहते हैं हमें जो है पावर दो खुद को रूल करने की, ऐसा नहीं है कि हम वेस्ट पाकिस्तान के डोमिनेंस झेलते रहेंगे। तो बहुत बड़ा प्रोटेस्ट लॉन्च होता है यहाँ पे शेख मुजीब उर रहमान की लीडरशिप में। शेख मुजीब उर रहमान जो है इस मूवमेंट को लीड कर रहे थे, तो ये इनके लीडर थे, नाम याद रखना है इनका भी, इनके बारे में और भी बहुत कुछ आप जानने वाले हो, ठीक है। अब फाइनली जो है शेख मुजीब उर रहमान की लीडरशिप में जो ईस्ट पाकिस्तान के लोग हैं वो अपने लिए ऑटोनॉमी डिमांड करते हैं। ऑटोनॉमी मतलब होता है खुद को पावर देना, खुद को राज करने के लिए जो पावर्स होती है वो डिमांड करते हैं वेस्ट पाकिस्तान से। और उन्नीस में पाकिस्तान के अंदर होते हैं इलेक्शन। पाकिस्तान के इलेक्शन मतलब वेस्ट पाकिस्तान में भी इलेक्शन होगा और ईस्ट पाकिस्तान में भी। अब ईस्ट पाकिस्तान में एक पार्टी बनती है अवामी लीग, जो पार्टी थी शेख मुजीब उर रहमान की, और ये इस पार्टी से जो है इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और सारी की सारी सीट्स जो हैं गाइज वो जीत जाते हैं। कौन? शेख मुजीब उर रहमान, ठीक है। अब जब ये पॉपुलर मेजॉरिटी से जीत जाते हैं तो मतलब कि अब इनके हाथ में पावर देनी पड़ती वेस्ट पाकिस्तान को, तो वेस्ट पाकिस्तान ऐसा नहीं करता है। इनफैक्ट जो ये पॉपुलर इलेक्शन के रिजल्ट थे उसको खारिज कर देता है और शेख मुजीब को अरेस्ट कर लेते हैं। समझ रहे हो आपकी भाई ये इलेक्शन जीत गए तो उन्हें पावर दो, पावर देने के बजाय ये इलेक्शन को बिल्कुल ही जो है खारिज करके ये शेख मुजीबुर रहमान को जो है अरेस्ट कर लेते हैं, जेल में डाल देते हैं। और मिलिट्री रूल जो है याह्या खान जो थे उस समय भी मिलिट्री रूलर थे, ये जाके जो है जो ईस्ट पाकिस्तान के अंदर लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, विद्रोह कर रहे थे, उस मूवमेंट को सप्रेस करते हैं। सप्रेस करते हैं मतलब वो वहाँ पे जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको उठा के पीटना शुरू कर दिया, बहुत लोगों को उन्होंने मारना शुरू कर दिया, वायलेंस ही वायलेंस जाके वेस्ट पाकिस्तान से आर्मी गई ईस्ट पाकिस्तान में और बहुत अत्याचार करे इन्होंने ईस्ट पाकिस्तान के लोगों पर, ठीक है। इवन वुमेन पर भी, मैन पर भी बहुत अत्याचार करे, आप सोच भी नहीं सकते, ठीक है। तो इस अत्याचार जब इतना हो रहा था तो काफ़ी लोग ईस्ट पाकिस्तान से भाग कर जो है इंडिया में आ जाते थे माइग्रेट करके, क्योंकि वहाँ उनको आर्मी जो है वो उनको मार रही थी। तो बहुत सारे लोग इंडिया माइग्रेट करके आने लगे। तो यहाँ पे इंडिया के लिए माइग्रेशन की वजह से रेफ्यूजी प्रॉब्लम हो गई। उस समय पे नाइनटीन सेवेंटीज़ का दौर था, हमारी अपनी कंट्री में हम खुद को संभाल रहे थे और हम अपनी इकोनॉमी को ग्रो कर रहे थे, हम अपने पे, और हम इतनी बड़ी रेफ्यूजी प्रॉब्लम से हमें डील करना पड़ा था। तो हम भी जाके बोलते हैं फिर वेस्ट पाकिस्तान को कि इस पाकिस्तान को उसको इंडिपेंडेंस ऑटोनॉमी दे देनी चाहिए। तो उस समय पे इंडिया का इंटरफेरेंस स्टार्ट होता है यहाँ पे, ठीक है। एंड जो है जब हमारे यहाँ इतने रेफ्यूजी आ रहे होते हैं तो then we helped East Pakistan. फिर हम ये ईस्ट पाकिस्तान के जिनके लीडर को जो है अरेस्ट कर लिया गया था उसकी हेल्प करते हैं फाइनेंशियली और मिलिट्री, और उसके रिजल्ट में क्या होता है, इंडिया और पाकिस्तान का वॉर हो जाता है। अब उस वॉर में इंडिया जीत जाता है और बांग्लादेश एक नई और एक अलग कंट्री बन जाता है, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया क्या हुआ। एक अगर शॉर्ट फॉर्म में बताऊँ मैं आपको तो नाइनटीन सेवेंटी वन में जो है ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान में इलेक्शन हुआ। इलेक्शन में इनके एक लीडर जीत जाते हैं, तो ये उन लीडर को पावर देने की जगह अरेस्ट कर लेते हैं और यहाँ पे जो है अपनी मिलिट्री भेज के यहाँ पे जो प्रोटेस्ट चल रहे थे वो लोग कहते थे हमें अपनी लैंग्वेज भेजनी है, उन प्रोटेस्ट को दबाना, लोगों को मारना पीटना शुरू कर देते हैं। वहाँ से इंडिया में बहुत सारे लोग फिर रेफ्यूजी बन के आते हैं, तो इंडिया के लिए रेफ्यूजी प्रॉब्लम होती है। तो इंडिया फिर जाके जो है इंडियन गवर्नमेंट, हमारी गवर्नमेंट जो है ईस्ट पाकिस्तान की हेल्प करती है उसको इंडिपेंडेंस दिलाने में, आज़ादी दिलाने में पाकिस्तान से, उनको मिलिट्री और फाइनेंशियली भी हेल्प करती है। जब हम उन्हें हेल्प करते हैं तो वेस्ट पाकिस्तान को गुस्सा आता है और वेस्ट पाकिस्तान और हमारा आपस में एक वॉर शुरू हो जाता है। उस दिसंबर 1971 में ये वॉर होता है। उस वॉर में हम जीत भी जाते हैं।
एंड फाइनली बांग्लादेश बन जाता है 1971 में। तो this is how Bangladesh was created. तो आपने देखा बांग्लादेश के क्रिएशन में इंडिया ने हेल्प की थी, ठीक है।
ओके, तो अब
बांग्लादेश एक सेपरेट कंट्री, एक सेपरेट नेशन, इंडिपेंडेंट नेशन बन गया। उसके बाद यहाँ पे क्या होता है, तो सबसे पहले अपनी कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं, उसमें कहते हैं कि हम सेक्युलरिज्म फॉलो करेंगे, डेमोक्रेसी फॉलो करेंगे और सोशलिज्म। तो ये अपने कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन करते हैं कि हम अपनी कंट्री को डेमोक्रेटिकली चलाएंगे, हम डेमोक्रेसी अपनी कंट्री में रखेंगे। बट तब भी क्या होता है, 1975, भाई 71 में तो कंट्री बनी ही है, 75 में वही शेख मुजीब जिनको लोग इतना सपोर्ट करते थे, वही शेख मुजीब जो इलेक्ट हुए थे, वो शेख मुजीब उर रहमान क्या करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर देते हैं और जो कंट्री है उसको पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बना देते हैं। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जितनी भी एग्जीक्यूटिव पावर होती है वो ज़्यादा प्राइम मिनिस्टर के पास होती है एंड पार्लियामेंट के पास होती है, और प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में सबसे ज़्यादा पावर होती है, आप सिंपल लैंग्वेज मानो तो प्रेसिडेंट के पास, जैसे अमेरिका में चलता है। तो ये खुद को जो है ऐसे कॉन्स्टिट्यूशन में एकदम से चेंज ले आते हैं and parliamentary form of government से प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कर देते हैं। सभी पार्टीज़ को अबॉलिश कर देते हैं अपनी पार्टी के अलावा। यार सोचो इन्होंने क्या करा कि भाई इतना अच्छा खासा यहाँ पे डेमोक्रेसी चल रही थी, इलेक्शन होते थे, फ्री फेयर थी, पार्टीज इलेक्शन में पार्टिसिपेट करती थी, सब बाकी पार्टियों को हटा दिया, कहा बस एक ही पार्टी रहेगी, मेरी पार्टी रहेगी, वन पार्टी सिस्टम वहाँ इस्टेब्लिश कर दिया। तो इन्हों और इस वजह से जो लोग हैं वहाँ के गुस्सा होते हैं कि भाई ये क्या तरीका हो गया, हमारे से बिना पूछे ये हमारे लीडर क्या कर रहे हैं। तो लोगों को गुस्सा आता है, लोग प्रोटेस्ट करते हैं और प्रोटेस्ट करने के बाद जो है एक मिलिट्री अपराइजिंग में जो है, जो ये थे शेख मुजीबुर रहमान, इनको असैसिनेट यानी कि इनका मर्डर कर दिया जाता है अगस्त 1975 में। एंड फिर क्या हो जाता है, पाकिस्तान ये जो बांग्लादेश है इसके अंदर मिलिट्री रूल इस्टेब्लिश हो जाता है। अब आप देखो ये डेमोक्रेसी इन्होंने इस्टेब्लिश करी अपनी और कहाँ इनके यहाँ मिलिट्री रूल आ गया। नए मिलिट्री रूलर कौन आते हैं, जिया उर रहमान, और इन्होंने अपनी एक बांग्लादेश नेशनल पार्टी बनाई और ये इलेक्शन जीत गए 1979 में। बेसिकली अगर आप सोचो मिलिट्री रूल में इलेक्शन कैसे हो रहे हैं, तो रहता तो मिलिट्री रूल है, कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी को ऊपर ऊपर से शो करने के लिए इलेक्शंस मिलिट्री रूलर्स करवाते रहते थे, ठीक है। अब मिलिट्री रूलर जो ये बने थे जिया उर रहमान, इनको भी मर्डर कर दिया जाता है, असैसिनेट कर दिया जाता है किसी और मिलिट्री रूलर के द्वारा। एक नए आ जाते हैं जिनका नाम था लेफ्टिनेंट जनरल एच एम अरशद, ठीक है। अब जो पीपल थे बांग्लादेश की जनता बहुत परेशान हो चुकी थी कि भाई क्या हो रहा है, अच्छी खासी हमें डेमोक्रेसी चाहिए थी, मिलिट्री रूल मिलिट्री रूल, एक का मर्डर दूसरे का मर्डर, दे वर फेड अप। तो ये बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट करते हैं और डिमांड करते हैं डेमोक्रेसी की। स्टूडेंट्स इस प्रोटेस्ट में बहुत फोर फ्रंट पे थे। स्टूडेंट्स कहते हैं नहीं हमें चाहिए डेमोक्रेसी, हमें जो है अपने हक के लिए लड़ना है। यूथ आता है, यूथ डिमांड करता है, तो इस वजह से जो अरशद उस समय पे मिलिट्री रूलर थे उन्हें थोड़ा बहुत डेमोक्रेटिक प्रैक्टिसेस अलाउ करनी पड़ती है।
थोड़ा बहुत मिनिमम कुछ कुछ
मिनिमम लेवल पे पॉलिटिकल एक्टिविटीज स्टूडेंट्स के इतने प्रेशर के बाद जो अरशद है वो अलाउ कर देते हैं और फिर वो क्या करते हैं, खुद को पाँच साल और के लिए प्रेसिडेंट घोषित कर देते हैं। तो लोग फेड अप हो जाते हैं and they made a mass public protest. लोग इतना ज़्यादा प्रोटेस्ट करते हैं कि अरशद अपने आप अपनी कुर्सी छोड़ देते हैं, जो ये लेफ्टिनेंट जनरल अरशद थे 1990 में। और 1991 के बाद जो है इलेक्शंस होने शुरू हो जाते हैं यहाँ बांग्लादेश के अंदर, और तब से लेके अब तक बांग्लादेश एक डेमोक्रेसी है, एक मल्टी पार्टी सिस्टम है जहाँ पे अच्छे से डेमोक्रेसी जो है वो चल रही है।
तो आप यहाँ पे देखो कि यहाँ का भी बिल्कुल एक रोलर कोस्टर राइड की तरह डेमोक्रेसी का इस्टेब्लिश होना रहा कि सबसे पहले हमने स्टार्ट कहाँ से करा था, इन्हें 1971 में फ्रीडम मिला, इन्होंने अच्छी खासी डेमोक्रेसी वाली कॉन्स्टिट्यूशन बनाई, वो डेमोक्रेसी वाली कॉन्स्टिट्यूशन को आगे चेंज कर देते हैं इनके लीडर शेख मुजीबुर रहमान, जिन पे जनता इतना भरोसा करती थी। उनका मर्डर हो जाता है 75 में, दूसरे एक लीडर आ जाते हैं, फिर नए लीडर आते हैं, फिर नए लीडर आते हैं, फाइनली जाके जो है इस्टेब्लिश कब होती है डेमोक्रेसी बांग्लादेश के अंदर 1991 में, और जो है फिर ये मल्टी पार्टी सिस्टम बन जाता है।
हो जाता है।
तभी मैंने आपको बताया था कि पोस्ट कोल्ड वॉर एरा के बाद से बांग्लादेश सही से डेमोक्रेसी पे चल रहा है। पोस्ट कोल्ड वॉर एरा मतलब ही होता है 1991 के बाद से, ठीक है। तो इलेक्शन कब हुए थे बांग्लादेश में? 1991 में, ये याद रखना। अब आएंगे हम अपनी थर्ड कंट्री पे, तीसरे नेबर पे जो है नेपाल।
ओके गाइस, तो अब ठीक।
पढ़ेंगे हम अपने दूसरे पड़ोसी देश के बारे में, नेपाल के बारे में। नेपाल पहले हिंदू किंगडम हुआ करता था पास्ट में, उसके बाद नेपाल कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की बनता है। अब कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की कैसे बनता है? क्योंकि जो नेपाल की जनता थी वो हमेशा चाहती थी कि उनके यहाँ पॉलिटिकल पार्टीज हो और उनके यहाँ गवर्नमेंट इस्टेब्लिश हो, बट राजा का रूल था तो ऐसा हो नहीं पा रहा था। तो फिर वो राजा पे बहुत प्रेशर डालते हैं, बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट करते हैं, डिमांड करते हैं राजा से कि हमें चाहिए तो डेमोक्रेसी चाहिए, हमें डेमोक्रेसी चाहिए। तो राजा खुद की लीडरशिप के अंडर में ही एक कॉन्स्टिट्यूशन लागू कर देते हैं और नेपाल को बना देते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की कब बनता है? 1990 में बनता है नेपाल, जब राजा को कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट करना पड़ता है, क्योंकि लोग बहुत डिमांड कर रहे थे कि हमें मोनार्की नहीं चाहिए, हमें तो डेमोक्रेसी चाहिए। तो राजा सोचते हैं कि चलो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की कर देते हैं और कॉन्स्टिट्यूशन बन जाती है फिर नेपाल की, और कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की से रूल होने लगता है। अब लोगों को तो चाहिए था कि भैया अभी कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की, कल को फुल फ्लेजेड डेमोक्रेसी लेकर आएंगे, बट उनका जो ये सोच थी उससे बिल्कुल उल्टा हो जाता है। क्या होता है कि नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद, यानी कि इसका पीरियड का अगर आप मानो नाइनटीन नाइन्टीज़ से लेके 2000 के बीच में, यहाँ पे माओइस्ट इन्फ्लुएंस इंक्रीज होता है। माओइस्ट इन्फ्लुएंस मतलब एक ऐसा ग्रुप बन जाता है जो अपनी बातें मनवाने के लिए लीडर्स से वायलेंस का भी यूज़ करते हैं, यानी कि उनके पास वेपन्स वगैरह होते हैं और वो वायलेंट वेज का यूज़ करते हैं, रेडिकल प्रोग्राम्स का यूज़ करते हैं, अपनी बातें मनवाने के लिए वो वायलेंट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये माओइस्ट जो है, माओइस्ट एक्टिविटीज़ नेपाल में शुरू हो जाती है एंड उसका रिजल्ट क्या होता है, ये राजा के खिलाफ एक जंग टाइप की शुरू कर देते हैं। तो राजा भी बड़े गुस्से होते हैं, राजा पे अपनी आर्मी थी एंड एज अ रिजल्ट राजा की आर्मी और माओइस्ट के बीच में एक लड़ाई हो जाती है। तो राजा की आर्मी और माओइस्ट दोनों आपस में लड़ाई करना शुरू कर देते हैं और वहाँ का सिस्टम बहुत ही ज़्यादा बिगड़ सा जाता है। और एज अ रिजल्ट क्या होता है, नेपाल के अंदर एक ट्रायंगुलर कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाता है। ट्रायंगुलर कॉन्फ्लिक्ट किसके बीच में? एक तो हो गए नेपाल के राजा मोनार्क, दूसरे माओइस्ट जो लड़ाई कर रहे थे इनसे, और तीसरे डेमोक्रेट्स जो चाहते थे भाई हमें डेमोक्रेसी चाहिए बट पीसफुली चाहिए, हम राजा से पीसफुली प्रोटेस्ट करके मांगेंगे जैसे कॉन्स्टिट्यूशन लगवाई थी, ये थोड़ी है कि वायलेंस करके हम अपनी बातें बनवाएंगे। तो इनके बीच में एक ट्रायंगुलर कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है। राजा भी कहते हैं कि भाई ठीक है राजा कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की तो कर देते हैं बट जब ये वायलेंट होते हैं तो इनकी और इनकी लड़ाई होने लगती है। And as a result king क्या करते हैं, यहाँ के जो राजा होते हैं, क्योंकि वायलेंस बहुत फैल गया था इनकी कंट्री के अंदर 2002 में जो किंग थे, वो जो पार्लियामेंट उन्होंने बनाई थी कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की के अंडर में, और जो गवर्नमेंट उन्होंने लिमिटेड लेवल पे डेमोक्रेसी जो उन्होंने अलाउ कर रखी थी, वो उसको भी एंड कर देते हैं। तो कहाँ तो नेपाल के लोगों का सपना था कि 1990 में अब जब कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आ गई है तो कल को फुल फ्लेटेड डेमोक्रेसी करेंगे। इनकी क्या होता है 2002 में जो इनको मिनिमम डेमोक्रेसी भी मिल रखी थी, वो भी ख़त्म हो जाती है। तो फिर लोगों को जो क्या था भैया 2002 में डेमोक्रेसी जितनी थी वो भी चली गई। तो फिर लोग बहुत परेशान होते हैं एंड then again लोग जो है क्या करते हैं, प्रोटेस्ट करना शुरू करते हैं। अप्रैल 2006 में पूरी कंट्री के अंदर प्रोटेस्ट होता है। हमने क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा था, आपको फ़ोटोज़ देखोगे तो मतलब कि पूरी जनता सड़कों पे उतर के आ चुकी थी नेपाल की। एक मासिव कंट्री वाइड प्रोटेस्ट होता है नेपाल के अंदर और एज अ रिजल्ट क्या होता है, जब पूरी की पूरी कंट्री इकट्ठी हो गई थी तो king was forced to restore the house of representatives, जो किंग ने डिसॉल्व कर दिया था 2002 में। यानी कि जो पार्लियामेंट जो थी, जो किंग ने हटा दी थी 2002 में, किंग को 2006 में पार्लियामेंट को वापस लेकर आना पड़ता है। फिर जो है ये जो प्रोटेस्ट चल रहा था आपकी बारी, वो नॉन वायलेंट था। आपकी बारी माओइस्ट की तरह वायलेंस नहीं हुआ था, बल्कि ये जो प्रोटेस्ट था इसमें सबने मिलकर साथ दिया था। ये प्रोटेस्ट में सेवन पार्टी अलायंस था, जो एक पॉलिटिकल पार्टी है वहाँ की, नेपाल की। इस प्रोटेस्ट में माओइस्ट भी उनके साथ थे। माओइस्ट वैसे वायलेंस करते थे बट अब इनका साथ दे रहे थे तो प्रोटेस्ट कर रहे थे पीसफुली, और सोशल एक्टिविस्ट भी थे। तीन लोगों ने मिलकर, तीन प्रॉपर ग्रुप्स ने मिलकर जो है प्रोटेस्ट करवाया पूरे कंट्री में, और राजा को उनकी डिमांड फुलफिल करनी पड़ी। राजा ने 2006 में तो है जो आ, फिर से पार्लियामेंट लगा दी थी, और 2008 में फाइनली राजा को स्टेप डाउन करना पड़ता है। राजा को अपनी जो है मोनार्की रूल बिल्कुल ख़त्म करना पड़ता है नेपाल से। एंड 2008 में जाके जो है जो है हमारा जो नेपाल है वो फुली डेमोक्रेटिक कंट्री बन जाता है। अब फुली डेमोक्रेटिक बनने के बाद ही अपनी कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में ये काफ़ी लंबा समय लगाते हैं, तो 2015 में जाके इनकी पूरी कॉन्स्टिट्यूशन प्रॉपर वाली रेडी हो जाती है। उससे पहले इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन चल रही थी इनकी, जो है उस बीच में इन्होंने अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली बना के प्रॉपर कॉन्स्टिट्यूशन बनाई। तो अगर हम देखें नेपाल का क्या सीन रहा अगर एक फ्लो चार्ट के थ्रू, तो नेपाल में 1990 के अंदर क्या इस्टेब्लिश होता है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, जो 2002 में हटा दी जाती है माओइस्ट और जो है किंग की आर्मी के बीच की लड़ाई की वजह से, ठीक है। फिर 2006 में बहुत सारा प्रोटेस्ट होता है और इस पार्लियामेंट को रिस्टोर कर दिया जाता है और डबल डबल ट्रिपल ट्रिपल पूरे के पूरी कंट्री में प्रोटेस्ट ही प्रोटेस्ट हो रहा होता है। ट्रिपल अलायंस होता है इसमें सेवन पार्टी के मेंबर्स का, माओइस्ट का और सोशल एक्टिविस्ट का। और दो आठ में जाके राजा पे इतना ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, पूरी कंट्री का प्रेशर करता है, तो राजा मोनार्की को एंड करके पूर्ण डेमोक्रेसी जो है नेपाल में इस्टेब्लिश करते हैं। 2015 तक जाके नेपाल की कॉन्स्टिट्यूशन रेडी हुई। तो ये था नेपाल का एक फ्लो चार्ट, जिससे आप नेपाल को आसानी से समझ सकते हो, रट्टाफिकेशन करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब हम आगे जानेंगे, जब नेपाल में डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश हो जाती है तब नेपाल के कुछ ऐसे लोग थे जो सोचते थे कि ऐसा नहीं कि राजा की सारी पावर उनसे छीन ली जाए, कुछ मिनिमम पावर राजा पे अब भी होनी चाहिए जो हमें हमारे रूट से कनेक्ट करके रखेगा। नेपाल माओइस्ट ग्रुप की बात करें तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हम ऐसे वायलेंस वायलेंस तो छोड़ देंगे, बट अब जल्दी से हमारे देश को डेवलप करने के लिए रेडिकल प्रोग्राम्स हम लेकर आते हैं, जल्दी से हमारी सोसाइटी को रिस्ट्रक्चर हमें करना है। बट जो सेवन पार्टी अलायंस था वो उनके प्रोग्राम्स को नहीं मानते हैं, तो इनके बीच में कुछ इशूज़ चलता है। और माओइस्ट कहीं ना कहीं बार बार ये कहते हैं कि हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट है हम इनके आपसी मामले में दखल अंदाजी करते हैं, माओइस्ट हमारे ऊपर भी नाम लगाते हैं। ठीक है, तो चलो वो अभी आपको नेपाल इंडिया के कॉन्फ्लिक्ट में पता चल जाएगा। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट पड़ोसी देश पे जो है श्रीलंका। अपने नेक्स्ट पड़ोसी देश के बारे में पढ़ते हैं, श्रीलंका के बारे में। श्रीलंका को इंडिपेंडेंस मिल जाती है 1948 में, तो मैंने इसका क्वेश्चन आपको पूछा था तो आपको आंसर मिल गया है। और जब से श्रीलंका में इंडिपेंडेंस हुई है तब से लगता है अब तक जो है डेमोक्रेसी ही है। श्रीलंका में जो कुछ भी प्रॉब्लम क्रिएट हुई वो मिलिट्री रूल की वजह से नहीं हुई कि आकर मिलिट्री रूल आ गया डेमोक्रेसी हट गई, नहीं। श्रीलंका में जो प्रॉब्लम हुई गाइज वो हुई थी इनके एक एथनिक कॉन्फ्लिक्ट की वजह से, जो हमने क्लास टेन में पावर शेयरिंग चैप्टर में भी पढ़ा था। देखो श्रीलंका के अंदर दो टाइप के पीपल हैं, एक है सिन्हाला पीपल, ठीक है, दूसरे है तमिल्स जो है, ठीक है। उनमें से कुछ तमिल्स ऐसे हैं जो बहुत पहले ज़माने में, यानी कि जब ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे उस ज़माने में श्रीलंका गए थे प्लांटेशन करने के लिए। वो इंडियन तमिल्स थे, वो वहाँ शिफ्ट हुए, वहाँ पे प्लांटेशन किया करते थे। तो कहीं ना कहीं वो जो तमिल्स हैं उनमें से कुछ इंडियन तमिल्स हैं जिनके रूट इंडिया से, उनके फोर फादर दादा परदादा इंडिया के थे, ठीक है। तो श्रीलंका के अंदर दो टाइप के पीपल थे, सिन्हाला एंड तमिल। अब जब श्रीलंका में गवर्नमेंट बनती है तो सिन्हाला पीपल की डोमिनेंस हो जाती है, सिन्हाला की गवर्नमेंट बन जाती है और उसमें सिन्हाला लीडर्स ज़्यादा होते हैं। तो इन्होंने क्या करना शुरू करा था, हमने टेंथ में भी पढ़ा था, ये तमिल्स को राइट्स ज़्यादा नहीं देते थे, फेवर ज़्यादा सिन्हाला को करते थे, तमिल्स को इतना ज़्यादा महत्व नहीं देते थे और अपने जो सिन्हाला पीपल थे उनको हर जगह फेवर किया करते थे। तो तमिल लोग बहुत परेशान होते हैं इस चीज़ से कि भाई कंट्री तो हम सबकी है, हम सबका है श्रीलंका, तो क्यों हमारे साथ ऐसा सुलूक किया जा रहा है, क्यों सिन्हाला जब मेजोरिटी में है तो हमारे पे अपनी डोमिनेंस कर रही है। तो एज अ रिजल्ट तमिल्स जो थे वहाँ पे, उनमें इंडियन तमिल्स भी थे और श्रीलंकन तमिल्स भी थे जो शुरू में श्रीलंका के थे, ठीक है। तो वो जो तमिल्स थे वहाँ पे श्रीलंका के अंदर, वो क्या करते हैं, वो अपनी एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं, अपनी एक आर्मी वाली ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं और वो उसका नाम रखते हैं एल टी टी ई, ठीक है। कब बनाते हैं ये ऑर्गेनाइजेशन अपनी? 1983 के अंदर। इस एल टी टी की फुल फॉर्म है liberation tigers of Tamil Eelam. और फिर ये कहते हैं श्रीलंका की गवर्नमेंट को कि भाई आप जिस रीजन में हम रहते हैं उस रीजन को एक अलग घोषित कर दो, हमें अपना सेपरेशन दे दो, हमें अपना अलग सा रीजन बना दो, हम सारे तमिल्स वहीं पर रहेंगे और हम उसका नाम रख देंगे तमिल ईलम, ठीक है। तो बट श्रीलंका की गवर्नमेंट इस चीज़ को नहीं मानते कि हम तुम्हारे रीजन को अलग कर देंगे। और बेसिकली जितने भी श्रीलंका में तमिल रहते थे वो कौन से रीजन में रहा करते थे गाइस, वो रहा करते थे नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में।
अब यहाँ पे श्रीलंका के अंदर फिर प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। जो एल टी टी ई वाले थे, ये वैसे भी मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन थी, ये श्रीलंका की गवर्नमेंट पे बहुत दबदबा डालती थी, दबाव डालती थी कि हमें हमारा तमिल ईलम बनाना है, हमें हमारी कंट्री स्टेट अलग करनी है, हमें हमारा रीजन को अलग करना है। अब यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट इन्वॉल्व होती है जाके इस किस्से में। अब आप सोचोगे इंडियन गवर्नमेंट को क्या ज़रूरत थी इनके बीच में बोलने की, तो गाइस इसलिए हम जाते हैं वहाँ पे क्योंकि कहीं ना कहीं जो वहाँ पे तमिल्स थे उनमें से बहुत सारे तमिल पीपल ऐसे थे जिनके रूट्स इंडिया में थे, जिनके फोर फादर्स इंडियंस थे। तो इसलिए हम लोग वहाँ जाते हैं कि अगर हमारे कुछ मदद करने से शायद वहाँ पे जो इतना कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ है वो एंड हो पाए। तो हम लोग श्रीलंका की गवर्नमेंट के साथ एक अकॉर्ड साइन करके, श्रीलंका की गवर्नमेंट से एक अग्रीमेंट करके उनके कहने पे ही हम अपनी काफ़ी सारी मिलिट्री जो है वो वहाँ श्रीलंका में भेजते हैं, क्योंकि वहाँ लड़ाइयाँ हो रही थी आपस में, एल टी टी ई और श्रीलंका की जो गवर्नमेंट है उनकी आर्मी, उनके बीच में फिर लड़ाई होनी शुरू हो गई थी, ठीक है। तो इस वजह से हम अपनी आर्मी को भेजते हैं वहाँ पे सिचुएशन को ठीक करने के लिए। कब भेजते हैं हम? 1987 में हम लोग जो है अपनी आर्मी को वहाँ पे भेजते हैं सो that वहाँ की सिचुएशन ठीक हो पाए। बट कहीं ना कहीं श्रीलंका के लोगों को ये चीज़ अच्छी नहीं लगती है कि हम अपनी इंडियन आर्मी, हमारी इंडियन आर्मी क्यों जा रही है उनके मैटर्स को सॉल्व करवाने के लिए।
एंड उन्हें
वहाँ पे पता आपको क्या होता है कि हमारे इंडियन आर्मी की जो है it got into the fight with L T T E only. भाई आप देखो जिनकी मदद के लिए हम गए थे, हम वहाँ पे सिचुएशन नॉर्मल करने गए थे सो दैट इंडियन तमिल्स कोई प्रॉब्लम ना हो, तमिल्स को प्रॉब्लम ना हो और मतलब कि पूरे श्रीलंका में माहौल सही हो जाए। एंड इनफैक्ट क्या होता है, हमारे इंडियन ट्रूप्स की जो है फाइट हो जाती है एल टी टी ई के साथ, और श्रीलंकन्स को अच्छा नहीं लग रहा था कि इंडियन ट्रूप्स उनकी कंट्री में क्यों आए हैं। तो इसलिए भैया हमारे इंडियंस ने क्या करा, हमारे जो इंडियन पीस कीपिंग फोर्सेज जो श्रीलंका गई थी हम उन्हें वापस बुलवा लेते हैं 1989 में। तो गए कब थे हमारी इंडियन फोर्सेज? 87 के करीब गई थी, 89 में हम वापस बुला लेते हैं और उसके बाद हम कहते हैं ठीक है भाई श्रीलंका में जो हो रहा है हो रहा है, हम आपसे इंटरफेयर नहीं करेंगे श्रीलंका के इंटरनल पॉलिटिक्स में। फिर भी श्रीलंका के अंदर बहुत समय तक ये सिविल वॉर तक शुरू हो गया था, यहाँ पे बहुत लड़ाई चल रही थी। तो फिर इंटरनेशनल दब-, दबाव आता है, इंटरनेशनल प्रेशर आता है, इंटरनेशनल कंट्रीज इंटरफेयर करती हैं, तब जाके इन, उन, इनकी सिचुएशन नॉर्मल होती है, ठीक है। कौन सी इंटरनेशनल कंट्रीज आती है? नॉर्वे, आइसलैंड, ये जो है ना वो है आइलैंड नेशंस है ये भी। तो ये आके इनको कहते हैं कि ठीक है भैया अब आपनी लड़ाई, आप अपना माहौल ठीक करो। एंड फाइनली जो आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट था श्रीलंका और एल टी टी ई के बीच में वो कब ख़त्म होता है? श्रीलंका की गवर्नमेंट और उसके 2009 में, ठीक है। तो आप समझो भैया कि इनकी लड़ाई कब से शुरू हो चुकी थी, 1983 से 2003 में जाके लगभग 20 सालों तक ये कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है। एंड जो है उसके बाद जो है एक चीज़ आपको यहाँ बता रखी है कि इवन तो इनके यहाँ 20 सालों तक ऐसी सिचुएशन थी, वॉर हो रहा था, सिविल वॉर हो रहा था, बट फिर भी जो है श्रीलंका ने ग्रोथ बहुत करी। कहा जाता है किसी कंट्री में वॉर चल रहा हो तो ग्रोथ नहीं होती है, बट इनके यहाँ कुछ अलग हुआ। इनके यहाँ इंस्पाइट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट श्रीलंका में इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ, इनका जीडीपी बढ़ा।
और इनकी ह्यूमन डेवलपमेंट बढ़ी। ह्यूमन डेवलपमेंट मतलब लोगों की इनकम बढ़ी और लोगों ने एजुकेशन और हेल्थ पे खर्चा करा, तो इनकी ह्यूमन डेवलप हुए यहाँ पे, ठीक है। श्रीलंका जो है बेसिकली इनका वॉर हो रहा था, बट तब भी ये पहली ऐसी कंट्री बनी जिसने अपने पॉपुलेशन को भी कंट्रोल करा। ये पहली ऐसी कंट्री बनी थी south asia की जिसने अपनी इकॉनमी लिबरलाइज करी, यानी कि बाहर के देशों को अलाउ कर दिया था हमारे यहाँ के इन्वेस्टमेंट करो। और ये एक ऐसी कंट्री थी जिसकी highest per capita domestic product हुआ था, यानी कि जीडीपी इनका काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा था। सिविल वॉर चल रहा कंट्री में, बट जीडीपी इनका बढ़ता रहता था। Despite the ravages of internal conflict it has maintained a democratic political system. और एक बहुत सबसे अच्छी बात रही कि चाहे कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, चाहे बीस साल तक वॉर चल रहा था इनके यहाँ, बट फिर भी डेमोक्रेसी हार्म नहीं हुई, मिलिट्री रूल नहीं आया, डेमोक्रेसी बरकरार रही। तो ये थी श्रीलंका की कहानी।
ओके, तो अब हम
इश्यूज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट अगर इंडिया एंड पाकिस्तान की बात करिए, एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा। तो आफ्टर द पार्टीशन कश्मीर को लेकर इंडिया और पाकिस्तान का जो है इशू है, इसके भी वजह से हमारे और पाकिस्तान का वॉर भी हुआ है। 1947 टू 48 में हुआ, फिर 65 में हुआ। 1947-48 वाला जो वॉर था उसका रिजल्ट हुआ था कि जो है आ, हमारा जो कश्मीर है उसके बहुत सारे हिस्से को जो है पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई कर लिया था और उसको जो है पीओके बोला जाता है और उसको डिवाइड कर रखा है by the LOC line of control. 1971 में फिर से जो है हमारा पाकिस्तान के साथ वॉर होता है, बट अब की बार कश्मीर के लिए नहीं, इनफैक्ट जब हमने ईस्ट पाकिस्तान की हेल्प करी थी उस समय पे होता है और उस समय भी कश्मीर इशू अनसेटल्ड रहता है, ठीक है। उसके बाद जो है हमारा नेक्स्ट पाकिस्तान के साथ इशू है कंट्रोल है वो सियाचिन ग्लेशियर को लेके। And third is acquisition of arm. Acquisition of arm मतलब कि पाकिस्तान अपनी मिलिट्री बढ़ाता रहता है, मिलिट्री बढ़ाते रहते हैं, हम भी अपनी मिलिट्री बढ़ाते रहते हैं। हम लोगों के बीच में एक आर्म्स रेस चलती है कि भाई मिलिट्री किसकी ताकतवर है, ठीक है। इस तरीके से जब हम अपना कोई, जब हमने अपना न्यूक्लियर टेस्ट करा, जब हमने अपना न्यूक्लियर वेपन बनाना शुरू करा, तो हमारी देखा देखी कुछ समय के अंदर ही पाकिस्तान भी अपना न्यूक्लियर वेपन बनाना शुरू कर देता है। तो ये चीज़ आपको यहाँ बता रखी है न्यूक्लियर वेपन्स एंड आर्म्स के बारे में। 1998 में इंडिया ने पोखरान में अपना जो है न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट करा था, तो पाकिस्तान में भी हमारे को देखा देखी थोड़े दिनों बाद ही चगाई हिल्स में अपना न्यूक्लियर टेस्ट करना शुरू कर दिया, ठीक है। Since then India and Pakistan, जब से हमारे पास न्यूक्लियर वेपन्स आ चुके हैं उसके बाद से इंडिया और पाकिस्तान के मिलिट्री रिलेशन स्ट्रांग हो रहे हैं एंड हमारे बीच में बहुत कम पॉसिबिलिटी हो गई है फुल स्केल वॉर होने की, क्योंकि अब दोनों ही कंट्रीज़ के पास में न्यूक्लियर वेपन्स है। तो हमारे एरियाज़ ऑफ कॉन्फ्लिक्ट आपको पता चल गए। और क्या बातें हैं जिसकी वजह से हमारे बीच में जो है प्रॉब्लम्स रहती हैं। इंडिया की जो गवर्नमेंट है, हम बताते हैं पूरी दुनिया को भी, एंड we know that जो पाकिस्तान है वो कहीं ना कहीं हमारे यहाँ कश्मीर में वायलेंस क्रिएट करवाता है, मिलिटेंट्स को वेपन्स देते हैं सो that Kashmir में कभी भी माहौल ठीक नहीं रह पाए, उनको ट्रेनिंग देते हैं, उन्हें मनी देते हैं सो that India के अगेंस्ट वो रहे, ठीक है। इंडियन गवर्नमेंट ये भी बिलीव करती है कि पाकिस्तान की जो मिलिट्री है एंड पाकिस्तान जो है वो कई बार खालिस्तानी मिलिटेंट्स को भी सपोर्ट करते हैं, उन्हें एम्यूनेशन वेपन्स वगैरह देता है, और ऐसा 1985 1995 में इन्होंने करा था, ऐसा हमारी इंडियन गवर्नमेंट का कहना है, ठीक है।
का कहना है जो
तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ये भी हमारे ऊपर ब्लेम करती है दैट हमारी जो सिक्योरिटी एजेंसी है वो जो है कहीं ना कहीं इनकी जो सिंध और बलूचिस्तान जो इनकी जगहें हैं, दो प्रोविंसेस हैं, वहाँ पे हम कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम्स इनके लिए क्रिएट करते हैं। इंडिया एंड पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम रिवर वाटर शेयरिंग को लेकर भी है। कौन सा था वो? इंडस रिवर की शेयरिंग को लेकर, ठीक है। तो काफ़ी हमारी प्रॉब्लम क्रिएट हो गई थी इंडस वाटर रिवर शेयरिंग के ऊपर, बट उसके लिए जो है नाइनटीन सिक्सटीज़ में ये प्रॉब्लम शुरू हो गई थी, बट देन वर्ल्ड बैंक आता है हमारे बीच में एक मीडिएटर बन के हमारे को एक ट्रीटी साइन कराता है। उसके बाद नाइनटीन सिक्सटी के बाद हमारे दो वॉर भी हुए, बट फिर भी इंडस वाटर ट्रीटी चलती रही। उसके बाद हमने वो नदी के पानी को लेकर लड़ाई नहीं करी। एक और हमारे बीच में मुद्दा है लड़ाई का, वो है यहाँ पे रन ऑफ कच्छ में जो है सर क्रीक को लेके। ये भी एक वाटर, वाटर वाला एरिया है। ये एरिया भी ऐसा है जो हम क्लेम करते हैं हमारा और पाकिस्तान क्लेम करता है कि इसका है, ठीक है।
जो सर क्रीक
क्रीक वाला इशू है ये एक वाटर लाइन को लेकर, ये एक माइनर दिखता है कि ठीक है ये इतनी सी जगह को लेकर बात हो रही है, बट नहीं, इसके एडजॉइनिंग एरिया में जो रिसोर्सेज हैं फिर उसके ऊपर भी बात होती है। और इंडिया और पाकिस्तान बहुत समय से नेगोशिएशन कर रहे हैं कि भाई ये डिस्प्यूट जो है वो सॉल्व हो जाए, ठीक है। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट नेबर पे जो है इंडिया एंड सदर्न नेबर। अब हम बांग्लादेश के बारे में पढ़ेंगे तो बांग्लादेश और इंडिया का भी काफ़ी बार जो है इशू हो जाते हैं। सबसे पहले रिवर वाटर को लेकर, ब्रह्मपुत्र रिवर की वाटर को शेयरिंग को लेकर, ठीक है। नॉन कॉपरेशन एरिया की अगर हम बात करें तो हम बांग्लादेश से खुश नहीं हैं क्योंकि बांग्लादेश से इलीगल इमिग्रेंट्स यानी कि वहाँ से माइग्रेंट्स हमारे यहाँ पे इलीगली एंटर करते हैं। और कई बार हमने ये भी देखा है कि बांग्लादेश के अंदर एंटी इंडियन एक्टिविटीज़ होती हैं, हमारे को नुकसान पहुँचाने वाली एक्टिविटीज़ होती हैं, बट बांग्लादेश कहता है कि ऐसा कुछ नहीं होता। इंडियन ट्रूप्स को कई बार बांग्लादेश ने अपनी टेरिटरी में से मूव करने को भी मना कर दिया है। क्या करता है, कई बार बांग्लादेश हमारे इंडियन ट्रूप्स को जब हमें नॉर्थ ईस्ट तक जाना होता है तो अपनी टेरिटरी में से मूव करने को मना करता है कि हमारे यहाँ से होकर आप नहीं जाओगे।
बांग्लादेश और
एंड इनफैक्ट बांग्लादेश ने क्या करा था, कहा था कि वो हमें नेचुरल गैस नहीं बेचेगा, हमें एक्सपोर्ट नहीं करेगा और ना ही म्यांमार को करने देगा उसकी टेरिटरी से, क्योंकि म्यांमार के साथ में बांग्लादेश है ना, तो हमारे यहाँ तक उन्हें पहुँचानी होगी, तो वहाँ से आएगी, पाइपलाइंस में आती है कई बार ये, तो ये मना कर देते हैं हमारे यहाँ से नहीं होगा। बांग्लादेश की गवर्नमेंट की अगर हम बात करें तो वो कहते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट एक रीजनल बुली है, यानी कि जैसे कि जैसे बच्चे होते हैं ना स्कूल के जो दूसरों को तंग करते हैं, ये ऐसे हमारे को कहते हैं। ये ऐसा क्यों कहते हैं? और कंपैरेटिवली हमारे साइज़ की वजह से कह रहे थे, क्योंकि गाइस हम हमारी कंट्री साइज़ में इन सबसे बहुत ज़्यादा बड़ी है और हमारा पॉलिटिकल सिस्टम बहुत स्टेबल है, और ये कहीं ना कहीं ये सोचते हैं कि हम इनकी पॉलिटिक्स में दखलंदाजी कर रहे हैं, ठीक है। ओवर द हम क्या ये सोचते हैं कि हमारा साइज़ ज़्यादा है इंडिया का, अगर हम देखें इनके कंट्री के मुताबिक, तो हम इनको प्रेशराइज़ करते हैं, इनको डोमिनेट करते हैं रिवर वाटर को लेकर और बाकी चीज़ों पे, ठीक है। और ये ये भी कहते हैं कि हम इनकी जो चित्तागनन हिल है वहाँ पे वायलेंस क्रिएट कर रहे हैं और हम इनकी नेचुरल गैस को जो है एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं अनफेयर मीन्स से और अनफेयर ट्रेड करते हैं, ये हमारे पे ये इल्ज़ाम लगाते हैं। तो हमारी गवर्नमेंट ने ये कहा, ये हमें बुली कहते हैं, ये हमें कहते हैं हम रिवर वाटर अच्छे से शेयर नहीं करते, इनके यहाँ पे वायलेंस करते हैं और इनकी नेचुरल गैस जो है हम एक्सट्रैक्ट करते हैं इलीगली। दो दो कंट्रीज़ है, हमारा जो बाउंड्री डिस्प्यूट है वो अभी तक सॉल्व नहीं हो पाया है।
तो ये हमारे प्रॉब्लम वाले एरियाज है। अब देखते हैं हम कॉपरेटिव, अब क्या पढ़ेंगे भाई, प्रॉब्लम है तो है ना, अभी सॉल्यूशन मिला थोड़ी है। अब कॉपरेटिव एरियाज देखते हैं कहाँ पे ऐसा नहीं है वो लड़ते रहते हैं। गाइस देखो हर जगह ऐसे ही होता है, लड़ाई है तो दोस्ती भी है। तो ये जो हमारी आपस में नेबर है ना, तो भाई नेबर से कितनी भी लड़ाई हो जाए बोलचाल तो रखनी ही पड़ती है। तो भाई अब हमारी कंट्री में डिस्प्यूट्स भी है और कॉपरेशन भी है। तो इंडिया और बांग्लादेश का अगर कॉपरेशन का देखें तो डिस्पाइट इंडिया और बांग्लादेश के बाद काफ़ी सारे इशू है लड़ने के लिए, बट हम लोग एक दूसरे की काफ़ी हेल्प भी करते हैं। इकोनॉमिक रिलेशन, ट्रेड वगैरह हमारा आखिरी बीस सालों में काफ़ी अच्छा हो गया है। बांग्लादेश इंडिया की लुक ईस्ट पॉलिसी का पार्ट है। हमने एक लुक ईस्ट पॉलिसी बनाई थी जहाँ हमने सोचा कि हम जो ईस्टर्न साइड में हमारी कंट्रीज जैसे साउथ ईस्ट एशियन की भी कंट्रीज़ ना, एशियन वाली भी, उनसे भी ट्रेड लिंक्स वगैरह करेंगे, तो हमने उसमें जो है बांग्लादेश को भी कंसिडर करा था, ठीक है। ऑन डिज़ास्टर मैनेजमेंट, जब भी डिज़ास्टर मैनेजमेंट की बात आती है तो हमारी कंट्रीज़ कोलैबोरेट करती है, आपस में एक दूसरे की मदद करती हैं, साथ बैठकर डिसीजन लेती है। 2015 में हमने बहुत सारे एक्सचेंज करे थे एनक्लेव्स। नाउ एनक्लेव्स क्या होते हैं गाइस? एनक्लेव्स आप सोचो कि ऐसे एरियाज़ होते हैं जहाँ पे एक एरिया है इंडिया में, वहाँ पे बांग्लादेश के लोग रह रहे हैं, वो है इंडिया का, बट बहुत सारे बांग्लादेशी पीपल बहुत ज़माने से रह रहे हैं, तो उनको वहाँ से हटाने की जगह और वहाँ उसको इंडिया में लेने की जगह हमने उसको एनक्लेव घोषित करके बांग्लादेश को गिफ्ट कर दिया। और ऐसे ही क्या होता है कि काफ़ी सारे एरिया बांग्लादेश के ऐसे हैं जहाँ पे इंडियंस रह रहे हैं बहुत शुरू से, and it's coming under the Bangladesh की टेरिटरी, तो वो बांग्लादेश ने हमें एक्सचेंज गिफ्ट कर दिया। इस टाइप से एनक्लेव, सिंपल भाषा में अभी मैं बता रही हूँ, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है। तो 2015 से हमने काफ़ी सारे एनक्लेव शेयर करे हैं और हमने कोशिश करी है कि हमारा कॉपरेशन बढ़े, क्योंकि हमारे काफ़ी सारे कॉमन थ्रेट्स भी हैं, हमारे आपस में कोई सेम सेम दुश्मन है हमारे, तो इसलिए हमने सोचा है कि आपस में अपना भाईचारा और अपनी फ्रेंडशिप ज़्यादा बढ़ाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे नेपाल एंड इंडिया। तो नेपाल और इंडिया का तो बहुत ही सुंदर सा रिलेशनशिप है। इनफैक्ट हमारी एक ऐसी कंट्री है, ये आपस में हमारी इतने अच्छे रिलेशन है कि हम बिना वीज़ा के भी एक दूसरे कंट्री में मूव कर सकते हैं। बट ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्पेशल रिलेशन है तो लड़ाई नहीं है या प्रॉब्लम्स नहीं है। हाँ, कुछ कुछ प्रॉब्लम है। जो हमारी गवर्नमेंट है उसमें ट्रेड रिलेटेड डिस्प्यूट हुआ है, ट्रेड को लेकर काफ़ी बार डिस्प्यूट हुआ है। क्या डिस्प्यूट हुआ है देखो कि सबसे पहले तो हमारी इंडियन गवर्नमेंट को अच्छा नहीं लगता है जब कभी नेपाल चाइना के साथ जो है वार्म रिलेशन रखता है, क्योंकि भाई जब तुम हमारे दोस्त हो तो भाई हमारे जैसी बनती नहीं है तो उससे तुम इतने क्लोज क्यों हो रहे हो। जैसे आपकी बेस्ट फ्रेंड जाके आपकी दुश्मन से बात करेगी तो आपको अच्छा नहीं लगेगा। एग्जैक्टली नेपाल की जो गवर्नमेंट है वो कई बार जब एंटी इंडियन एलिमेंट चल रहे होते हैं तो चुप रहती है, कुछ नहीं कहती उनको। यहाँ पे अगर लग रहा है कि अच्छा ऐसा कुछ हो रहा है जो इंडिया के नुकसान में है तो वो चुप रहती है, तो हमें ये बात अच्छी नहीं लगती। इंडिया की जो सिक्योरिटी एजेंसी है उन्हें जो है लगता है कि जो माओइस्ट ग्रुप्स बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, माओइज्म का इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है नेपाल में, जो वायलेंट होते हैं उसका कहीं ना कहीं इंडिया पे भी इफेक्ट पड़ रहा है। जैसे कि उसकी वजह से इंडिया में भी नक्सलाइट ग्रुप्स का राइज हुआ है अलग अलग स्टेट्स में, आंध्र प्रदेश में भी और साउथ में भी, जिसके बारे में आप बुक टू में भी पढ़ोगे, ठीक है। Many leaders and citizens in Nepal, Nepal के लीडर और सिटीजन सोचते हैं कि इंडिया की गवर्नमेंट जो है उनके इंटरनल अफेयर में बहुत दखल अंदाजी देती है। ये सब ये कहते हैं कि हम उनके यहाँ जाके दखल अंदाजी देती है, कहते हैं कि हम इनके रिवर वाटर को लेकर बीच में बोलते हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोग्राम के लिए बीच में बोलते हैं। और ये ये भी कहते हैं कि जब ये लैंडलॉक कंट्री है, ये क्या है लैंडलॉक कंट्री है, इनके पास कोई रिवर वाटर कोई वो नहीं है, वाटर बॉडी से सिचुएटेड नहीं है, समुद्र नहीं है इनके पास, सी कोस्ट नहीं है, तो ये तो इंडिया को इनकी मदद करनी चाहिए एक्सेस टू सी के लिए, बट हम लोग नहीं करते हैं, तो ये हम आपको ऐसा कहते हैं, ठीक है।
कंट्री है।
बट फिर भी चलो जो ये सब बातों को अगर हम छोड़ें तो इंडिया और नेपाल का काफ़ी फेयरली स्टेबल पीसफुल अच्छा खासा रिलेशन है, बहुत कॉपरेट करते हैं हम एक दूसरे के साथ ट्रेड पे, साइंटिफिक मैटर्स पे, कॉमन नेचुरल रिसोर्सेज पे, इलेक्ट्रिसिटी बनाने पे, इंटरलॉकिंग वाटर मैनेजमेंट ग्रिड्स पे बहुत समय पे हम एक दूसरे की हेल्प करते हैं, कॉपरेट करते हैं, ठीक है। देयर इज़ अ होप कि जो कोई प्रॉब्लम चल भी रही है वो अपने आप हम लोगों के बीच में सही हो जाएगी, ठीक है। अब इंडिया और श्रीलंका की अगर हम बात करें तो डिफ़िकल्टीज जो इंडिया और श्रीलंका के रिलेशनशिप में हुई थी वो जो है इतने कॉन्फ्लिक्ट के ख़त्म होने के बाद ओवर हो चुकी हैं। इंडियन लीडर्स जो है इम्पॉसिबल था उनके लिए चुप रहना, जब इंडियन तमिल्स को वहाँ पे नुकसान पहुँचाया जा रहा था तभी हम लोगों ने वहाँ पे जाके मिलिट्री हमारी गई थी वहाँ पे इंटरफेयर करने के लिए। बट जब जो है हमारी एल टी टी ई के साथ ही लड़ाई हो गई थी तो उसके बाद हमने नॉन इंटरफेरेंस कह दिया था, यानी कि disengagement with Sri Lanka's internal trouble हमारी कंट्री ने कह दिया था अब हम श्रीलंका के इंटरनल मैटर में नहीं बोलेंगे। कब बोला था हमने ये 1987 के अंदर। और उसके बाद अगर हम हमारे इंडिया और श्रीलंका की बात करें तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हमने श्रीलंका के साथ साइन कर रखा है और जो है इसने हम दोनों के रिलेशन को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंथ करा है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट मतलब हमारे यहाँ से श्रीलंका में गुड्स, श्रीलंका से हमारे यहाँ पे गुड्स जाएंगे, आराम से मूवमेंट होगा गुड्स का, और जो है वो अपनी उनकी मार्केट को हम एक्सेस कर सकते हैं, वो हमारी मार्केट को एक्सेस कर सकते हैं और फ्री ट्रेड होगा, टैक्सेस होंगे भी तो वो काफ़ी मिनिमम रहते हैं, ठीक है। India's help in post tsunami reconstruction in Sri Lanka has brought two countries close. जब श्रीलंका में सुनामी आई थी तो उसके बाद इंडिया ने मदद करी थी, उसके बाद हम लोग क्लोज आ गए हैं। भूटान और इंडिया की अगर हम बात करें तो बहुत सुंदर रिलेशन है भूटान और हमारा, ठीक है, कोई ऐसा मेजर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। भूटान के मोनार्क कई बार हमारी हेल्प करते हैं, जब भी कभी नॉर्थ ईस्टर्न एरिया में हमारे खिलाफ कुछ हो रहा होता है तो वो हेल्प करते हैं कि हम उनकी कंट्री के थ्रू ऑपरेट कर सकें अपने मिशन। और इंडिया भी भूटान के अंदर काफ़ी इन्वेस्टमेंट करता है, उनके यहाँ हमने हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट्स लॉन्च करे हैं और जो है इंडिया कहीं ना कहीं इस किंगडम को डेवलप करने के लिए काफ़ी कोशिश करता है, ठीक है। इंडिया और मालदीव्स की बात करें तो हमारे रिलेशन बहुत अच्छे हैं। 1988 में जब कुछ तमिल मर्सनरीज जो है उन्होंने अटैक कर दिया था मालदीव्स को, तो हमारी ने हमारे ट्रूप्स को भेजा था वहाँ पे उनकी हेल्प करने के लिए, जब उन्होंने हमसे हेल्प मांगी थी मालदीव्स ने, ठीक है।
तो हमारी गवर्नमेंट
इंडिया ने उनके जो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट को भी बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया है मालदीव्स के, हमने उनका टूरिज़्म भी बहुत प्रमोट करा है और उनकी फिशरीज़ को मेंटेन करने में भी उनकी हेल्प करी है, ठीक है। आपने नोटिस करा होगा कि देखो अब ये हमने अपने सारे नेबर्स के साथ प्रॉब्लम पढ़ ली है, सबके साथ हमारी कोई ना कोई प्रॉब्लम थी, तो वो ज़्यादातर इसलिए होती है because depending on our size जो है हमारी ये प्रॉब्लम रहती है, क्योंकि हमारे ऐसे नेबर्स को ऐसा लगता है कि हम साइज़ में हमारा बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए शायद जो है वो हमारी इंटेंशंस को गलत समझ और सोचते हैं कि हम उन्हें बुली कर रहे हैं। बट हमारी गवर्नमेंट की अगर बात करो तो हमें भी ऐसे नेबर्स जिनके आप इतना इंस्टेबल माहौल है, जैसे कि पाकिस्तान में इतनी इंस्टेबिलिटी थी इतने समय तक, बांग्लादेश में थी, श्रीलंका में भी थी, तो इससे कहीं ना कहीं हमारे लिए भी डर था, क्योंकि गाइस जब इतनी इंस्टेबिलिटी होती है ना तो ये यूएसए वगैरह वाले आ जाते हैं बाहर की कंट्री आके ना सोल्यूशन देने के लिए।
ऐसे आसपास और वो
में इंस्टेबिलिटी रहती है ना किसी कंट्री में तो यूनाइटेड नेशन, बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हो गई इंटरनेशनल, और ये यू यूएसए वगैरह ये आके फिर इंटरफेयर करने, और हम नहीं चाहते थे कोई फॉरेन इंटरफेयर आए हमारे इस रीजन के अंदर, क्योंकि हमारी कंट्री में तो सब कुछ अच्छे खासे से डेमोक्रेसी चल रही थी, यहाँ इंस्टेबिलिटी थी, तो इनकी स्टेबिलिटी की वजह से हमारे हमारे को भी डर था, ठीक है। तो the smaller countries fears that India is wants to be a regionally dominant power, तो उनको यही लगता था कि हम रीजनली डोमिनेंट करते हैं उनको, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि सारे कॉन्फ्लिक्ट सिर्फ इंडिया और बाकी नेबर्स के बीच में, ये नेबर्स आपस में भी कई बार लड़ बैठते थे, जैसे कि नेपाल और भूटान और बांग्लादेश और म्यांमार का काफ़ी बड़ा डिसएग्रीमेंट हुआ है माइग्रेशन को लेकर कि इनके यहाँ से माइग्रेंट्स इधर से उधर जाते रहते हैं इसके लिए, ठीक है। बांग्लादेश और नेपाल का काफ़ी डिफरेंस रहा है फ्यूचर ऑफ हिमालयन रिवर्स के ऊपर, रिवर वाटर शेयरिंग के ऊपर। मेजर कॉन्फ्लिक्ट जो है बिटवीन इंडिया और अदर नेबर्स ही है, और क्योंकि वो इसलिए ही है क्योंकि हम सेंट्रली लोकेटेड हैं इन सबके बीच में, ठीक है। चलो भैया अगला हम पढ़ेंगे पीस एंड कॉपरेशन कि जो है हम लोगों ने, ये जो हम सारे पड़ोसी देश हैं बी बी एम पेंस, हमने भी कोशिश करी है कि हम आपस में भाईचारा बढ़ाएं, एक प्लेटफॉर्म बनाएं जहां हम जाके बातचीत कर पाएँ, फ्रेंडशिप को मेंटेन कर पाएँ। और वो हमने कब करा था, हमने वो करा था सार्क बना के। सार्क क्या है, जैसे हमने एसियान पढ़ा है, मतलब ये एसियान जितना सक्सेसफुल तो नहीं हुआ, बट एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ हम जाके म्यूचुअली बैठ के बातचीत कर पाएँ। तो सार्क बना था गाइस, ये आप देख सकते हो, the South Asian Association for Regional Cooperation, इसकी एक फुल फॉर्म है। ये एक मेजर इनिशिएटिव था साउथ एशियन कंट्रीज़ के द्वारा कॉपरेशन बढ़ाने के लिए। इट बिगेन इन 1985, 1985 में सार्क बना था, शुरुआत हुई थी सार्क की। अनफॉर्चुनेटली इतनी हमारे बीच में डिफरेंसेस है, लड़ाइयाँ हैं कि सार्क उतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हुआ है, ठीक है। अब जो सार्क जब हमारा बना था तो सार्क के अंडर में हमने एक और चीज़ बनाई थी, साफ्था। साफ्ता क्या था, South Asian Free Trade Agreement, जो प्रॉमिस करता था कि ये सब कंट्रीज़, ये जो पूरा बी बी एम पेन से हम सब कंट्रीज़ आपस में फ्री ट्रेड कर पाएंगे। फ्री ट्रेड मतलब कि एक दूसरे के कंट्रीज़ में गुड्स बेच पाएंगे, उनसे ख़रीद पाएंगे आसानी से, रिस्ट्रिक्शंस वगैरह कम होंगे। और ये हमने सोचा था कि सार्क बनने के बाद एक न्यू चैप्टर ऑफ पीस बनेगा, हम कंट्रीज़ के बीच में लड़ाई वड़ाई भूल के एटलीस्ट हम कॉपरेट कर पाएंगे और अपनी ट्रेड पे और इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे हम लोग ध्यान दे पाएंगे। तो साफ्ता जो है बनता कब है, साफ्ता बनता है गाइस, एग्रीमेंट साइन होता है पूरा 2004 में और इफेक्ट आ जाता है दो हज़ार छः के अंदर। साफ्ता के ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, साफ्ता एक्चुअली में बना क्यों था ये आप देख लो। तो साफ्ता के ऑब्जेक्टिव थे लोअरिंग ट्रेड टैरिफ, यानी कि अगर हम कुछ एक्सपोर्ट कर रहे हैं पाकिस्तान में, नेपाल में, तो हमारे को जो है वो लोग टैरिफ कम लगाएंगे, जो टैक्स होता है, और अगर हम उनसे कुछ इंपोर्ट करा रहे हैं तो हम कम टैरिफ्स लगाएंगे, ये ठीक है। बट जो हमारे कुछ नेबर्स हैं उन्हें डर लगता है कि ये जो साफ्ता है ये इंडिया की एक स्ट्रैटेजी है जिससे हम उनके मार्केट्स को जाके कब्जा लें, क्योंकि ये कंट्रीज़ जो हैं इनकी अभी काफ़ी पॉपुलेशन है, हमारी कंट्री में प्रोडक्शन बहुत है, इंडस्ट्री बहुत है, तो इन्हें लग रहा है कि हम जो है इनकी मार्केट्स में घुसने के लिए, इनकी कंट्रीज़ की मार्केट को ऑक्यूपाई करने के लिए ये साफ्ता साइन करा रहे हैं। बट हमारे लीडर्स को लगता है ऐसा कुछ नहीं है कि हम इसलिए साफ्ता हमने साइन करा है, क्योंकि अगर हम साफ्ता नहीं भी साइन करते तो भी हमारे ना बायलेटरल ट्रेड एग्रीमेंट ऑलरेडी बहुत सारे अपने नेबर्स के साथ साइन है, जैसे ये नेपाल के साथ साइन हम कर चुके हैं, श्रीलंका के साथ हम साइन कर चुके हैं। तो अगर हम अलग से साफ्ता साइन नहीं भी करते तो भी हम बाकी हमारे बहुत सारे नेबर ऐसे हैं जो हमारे से ट्रेड करने के लिए खुद से बहुत अच्छे से मंजूर हैं वो, ठीक है। तो यही आपको बता रखा है, some Indian think that SAFTA ऐसा नहीं है कि हमने सिर्फ साफ्ता इसलिए साइन करा था कि हम इनके साथ जो है ट्रेड कर पाए, ऑलरेडी हमारे पास बायलेटरल एग्रीमेंट है भूटान, नेपाल और श्रीलंका के साथ में। ओके, अब थोड़ा सा आपको यहाँ इंडिया और पाकिस्तान के बारे में बता रखा है कि देखो जो हमारा ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ये एंडिंग कॉन्फ्लिक्ट नहीं लगता है, ये जो है जब तक कश्मीर इशू सॉल्व नहीं होता ये चल रहा है। बट हमने कई बार कोशिश करी है आपस में एक दूसरे की हेल्प करने की, बातचीत और कोऑपरेट करने की। Two countries have agreed to undertake confidence building measure to reduce the risk of war. हमने काफ़ी बार कोशिश करी कि वॉर पे ना जाए दोनों ही कंट्रीज़ ने, और बातचीत करके अगर सॉल्यूशन निकलता हो तो वो करे। सोशल एक्टिविस्ट उनकी कंट्री से हमारी कंट्री से फ्रेंडशिप का माहौल बनाने की हमने कोशिश करी, हमारे लीडर्स वहाँ जाते हैं, उनके लीडर्स हमारे यहाँ आते हैं, सो डैट आपस में फ्रेंडशिप बने हमारी। Leaders have met at summit, understand each other. जब भी कोई मीटिंग होती है, जैसे यूएन की असेंबली हो रही है, मीटिंग हो रही है, वहाँ पे हम जब हमें पाकिस्तान के लीडर्स मिलते हैं तो हमारे लीडर्स उनसे अच्छे से मिलते हैं, वो हमसे मिलते हैं, सो दैट आपस में हमारी जो है कम्युनिकेशन अच्छे से स्टार्ट हो और जो है, अ, कोई भी मेजर प्रॉब्लम हो तो हम उसे सॉल्व कर पाए। बहुत सारे बस रूट भी स्टार्ट हुए हैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। And the two parts of Punjab has increase substantially last 5 year. Visa have been given more easily कि पाकिस्तान जाना और इंडिया आना कुछ थोड़ा वीज़ा गिवन में फ-, जो है अच्छे से ईजिली देना शुरू हो गए हैं, थोड़ा बहुत हमारा कॉपरेशन हो रहा है। नेक्स्ट जो है यहाँ बता रखा है no region exist in vacuum, it is influence by outside power. अब देखो क्या होता है, अभी किस रीजन के अंदर अगर कुछ प्रॉब्लम चल रही है तो ये USA, UN, foreign countries आके इंटरफेरेंस ज़रूर करती है। And same happen with us, क्योंकि इंडिया के कॉन्फ्लिक्ट बाकी कंट्रीज़ के साथ में चल रहे थे और ये रीजन में काफ़ी जो है इंस्टेबिलिटी आ रखी थी, तो कई बार चाइना, यूनाइटेड स्टेट्स और बहुत सारी बड़ी-बड़ी कंट्रीज़ आके हमारे बीच में दखल अंदाजी करने की कोशिश करती हैं।
यहाँ पे हमें
थोड़ा बहुत बताया जाएगा जो चाइना और यूनाइटेड स्टेट्स है ना, अमेरिका, उनका हमारे रीजन के साथ, साउथ एशियन रीजन के साथ कैसा रिलेशनशिप है। तो चाइना और यूनाइटेड स्टेट्स की हम बात करें तो साउथ एशियन पॉलिटिक्स में इनका की रोल रहता है। चाइना और हमारा तो वॉर भी हुआ था, ठीक है, और हमारे जो रिलेशनशिप है वो ख़राब भी हुए और फिर हमने थोड़ी बहुत कोशिश करी उन्हें इम्प्रूव भी करने की। लास्टली अगर हम आप देखें तो चाइना जो है ना कई बार पार्टनरशिप करता है पाकिस्तान के साथ हमें नुकसान पहुंचाने के लिए। The demand of development of globalization have brought the two Asian giants closer. यहाँ दो एशियन जाइंट कौन है भाई? चाइना और इंडिया। अब चाइना और इंडिया के बीच में भी डिस्प्यूट है, बट हम उस डिस्प्यूट को साइड में रख के क्लोज आ रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन का माहौल है, हमें भी इकोनॉमी राइज करनी है, उन्हें भी करनी है, तो अब हम ट्रेड व्रेड कर रहे हैं। और हमारे बीच में जो है ट्रेडिंग वगैरह मल्टीप्लाई हुआ है, बहुत बढ़ गया है 1991 के बाद से, जो अभी हमने रिसेंट चैप्टर में भी पढ़ा था। अमेरिका की अगर बात करें तो अमेरिका बहुत हमारे इस वाले रीजन में दिलचस्पी दिखाता है। क्यों? क्योंकि सबसे पहले इतना पॉपुलस रीजन है, इतना बढ़िया मार्केट है, कुछ भी ला के यहाँ पे बेच सकता है अमेरिका, एमएनसी लगा सकता है, what not, ठीक है। तो जो है आ, पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान के भी अच्छे रिलेशन है अमेरिका के साथ, इंडिया की बात करें तो इंडिया के भी बहुत अच्छे रिलेशन है अमेरिका के साथ। इकोनॉमिक रिफॉर्म हमारे साथ में इतना लिंक क्यों है साउथ एशियन रीजन के साथ में?
का
क्योंकि हम सब ने अपनी इकोनॉमी लिबरलाइज कर रखी है, हम सब ग्लोबलाइज हो चुके हैं। लिबरलाइजेशन पता है ना कि हमने भी अपने कंट्रीज़ जितनी भी है यहाँ पे अलाउ कर रखा है कि बाहर के देश से कंट्रीज़ आके इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, और अमेरिका जाके हर जगह एमएनसी लगाता है, ट्रेड करता है एंड ऑल that. तो इसलिए हमारे लिंक है अमेरिका के साथ में। हमारे से मतलब अभी मैं पूरे साउथ एशियन रीजन की बात कर रही हूँ। बहुत सारा साउथ एशियन डायस्पोरा अमेरिका में रहता है, यानी कि देखा है ना आपने बांग्लादेश से, इंडिया से, पाकिस्तान में कितने लोग जाके अमेरिका सेटल होते हैं, वहाँ जॉब करते हैं। तो बहुत सारा इंडियन डायस्पोरा है और पूरा साउथ एशियन डायस्पोरा है कहाँ पे, अमेरिका में, और वो यूएसए की बहुत बड़ी पॉपुलेशन बनाता है। नेक्स्ट, अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ा मार्केट है ये साउथ एशियन रीजन, तो इसलिए वो चाहता है कि यहाँ पे पीस बनी रहे इस रीजन के अंदर, सो that उनका बिजनेस अच्छे से चलता रहे। हाउएवर south asia जो है अभी भी कॉन्फ्लिक्ट प्रोन जोन ही माना जाता है, अभी भी बहुत सारे मुद्दे ऐसे हैं जो यहाँ पे सॉल्व नहीं हुए हैं, बट हम कोशिश कर रहे हैं कि हम अपनी प्रॉब्लम्स को आपस में सॉल्व करें सो that बाहर की कंट्रीज़ आके हमारे में इन्वॉल्व ना।
एंड में
तो एंड में अगर हम देखें तो हमें ये बता रखा है कि हाउएवर अभी हमें नहीं पता है वेदर south asia में ये प्रॉब्लम्स चलती रहेंगी, जो कॉन्फ्लिक्ट है ये चलते ही रहेंगे, या फिर एक दिन ऐसा आएगा जब हम लोग जो हैं थोड़े यूनाइटेड होंगे, एक रीजनल ब्लॉक की तरह बनेंगे, जैसे आसियान बना है अपने जो है प्रॉब्लम्स को एंड करके, सो that हम लोग भी और एक अच्छी पावर बन पाए और आउटसाइड अमेरिका ये चाइना आके हम इन्फ्लुएंस ना कर पाए।
ओके तो विद।
ये चैप्टर पूरा कंप्लीट। अब अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स चाहिए तो इंस्टाग्राम आईडी लिंक गिवन है, वहाँ से जाके आप नोट्स एक्सेस कर सकते हो, ईजी नोट्स गिवन है। कोई क्वेरीज है तो पूछ सकते हो, बाकी चैप्टर्स पढ़ने हैं तो प्लेलिस्ट गिवन है। मैं चलती हूँ, bye, take care and best.